ये verb नहीं है, ये दिल की धड़कन है, ये ऐसे दुख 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 करता रहता है, ठीक है। यूं तो एक सिर्फ एक बंदा सामने बैठा है, अगर एक हजार लोग भी सामने बैठे होते उनको भी तो हम यूं ही कह के बुलाते हैं। ये बिल्कुल लॉजिकल है। क्या इसको रटने की जरूरत है? नहीं। क्या ये वहीं से नहीं निकल के आया सब्जेक्ट verb और ऑब्जेक्ट से? क्या यही कहानी नहीं चल रही अब भी? हाँ। क्या इसको रूल मानोगे? नहीं। क्या इसे रटोगे? नहीं। क्या हम English बना रहे हैं? हाँ। क्या मजा आ रहा है? हाँ। दोस्तों ये verb ना आपसे कुछ कह रही है, ये कह रही है जहां तू है वहां मैं हूं, ये सेंटेंस की धड़कन है। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं verb के बारे में। verb का क्या रोल होता है एक सेंटेंस के अंदर, tenses के जो रूल्स बने वो बने कैसे हैं, हम इस पे बात करेंगे। हमारा बेस बहुत अच्छे से मजबूत हो चुका है, उसको और मजबूत करेंगे। फिर कोई भी कंपेटिटिव एग्जाम हो, बैंकिंग हो, जुडिशरी हो, एसएससी हो, कोई सा भी हो, सब कंपेटिटिव एग्जाम इंक्लूडिंग सीयूईटी की कोई सा भी एंट्रेंस आप प्रिपेयर कर रहे हो, उस सब में English ऐसी आपने कभी नहीं पढ़ी होगी। आपका पूरा माइंड आज खुलने वाला है। ये क्लास आपकी जिंदगी की English की सबसे इंपॉर्टेंट क्लास साबित होने वाली है, ये मेरा आपसे दावा है। वेलकम बैक एवरीवन, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके फेवरेट चैनल डीओ सर में। आते ही वीडियो को जल्दी से लाइक कीजिए और मैं शुरू करने वाला हूं मेरा पसंदीदा टॉपिक, वो है verb. दोस्तों वैसे तो आपको पता ही है, अगर जिसको नहीं पता उनको मैं बता देना चाहता हूं कि दोस्तों आपके लिए मैंने ये English Grammar कोर्स शुरू किया हुआ है, जिसकी ये फिफ्थ क्लास है। पहली चार क्लासेस में हमारा फोकस रहा था जीरो से स्टार्ट करने पे। English को जीरो से हम सीखते हुए आ रहे हैं, अपना बेस मजबूत बना रहे हैं और आसानी से एकदम डिटेल्ड में बहुत अच्छे बिना रटे सारी चीजों को सीखते हुए आ गए हैं। वो वीडियोस अगर आपने नहीं देखी है तो आप बाद में आराम से देख लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, पूरी प्लेलिस्ट सिर्फ और सिर्फ आपके लिए बनी हुई है। बल्कि मैं तो आपसे एक रिक्वेस्ट भी करना चाहता हूं, आपके बस थोड़े से सेकंड्स और ले लूंगा। दोस्तों ये कोर्स ना मैंने आपके लिए बनाया है। आपने मुझसे कहा था कि सर चाहे पेड कोर्स दे दो, कोई दुनिया में पेड कोर्स बिक रहे हैं, आप एक क्यों नहीं बना सकते हो? लेकिन मैंने आपको कोर्स तो दिया, लेकिन आपसे एक रुपया भी नहीं लिया। ऐसा क्यों किया? और हाँ, जहां तक कोर्स की क्वालिटी की बात है तो आप खुद देखिए वीडियोस, आपको ना English से प्यार हो जाए तो कहिएगा। तो आपसे मैंने कोई पैसे नहीं लिए, बस मैं आपसे एक चीज चाहता हूं कि आप ना वीडियो को देखने से पहले एकदम लाइक पहले कर दिया करो, ताकि ये वीडियो आगे भी शेयर हो सके, जितने भी आपके ग्रुप से वहां तक ये वीडियो पहुंचा दो, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनके पास रिसोर्सेज नहीं है, पैसे नहीं है कोर्सेज परचेज करने के, शहरों में आके कोचिंग लेने का उनके पास कोई साधन नहीं है, वो इतने अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। उन तक ये जो हमारी मेहनत है, मैं अपनी पूरी जी जान लगा रहा हूं, जितनी भी मेरे अंदर ताकत है वो सब इसमें झोंक रहा हूं, अपनी तरफ से जितना बेस्ट कॉन्टेंट हो सकता है आपको दे रहा हूं। आपसे मुझे बस इतना साथ चाहिए कि आप ये वीडियोस सभी तक पहुंचा दें, लोगों को पता तो चले कि हम लोग इतना अच्छा काम कर रहे हैं। अब हम क्या कर सकते हैं, आपके पास जो होता है वो आप दे देते हो सोसाइटी को। अब मेरे पास सौ दो सौ करोड़ रुपए तो है नहीं जो मैं सबको बांट दूं और उनकी लाइफ में कोई चेंज ले आऊं। मेरा काम है पढ़ाने का, पढ़ाई के थ्रू, पढ़ाने के थ्रू अपनी टीचिंग से मैं दुनिया को बदलने निकला हुआ हूं। हमारी पूरी टीम इसी कोशिश में लगी हुई है, तो आप हमारी मेहनत में हमारा साथ दें। हमें क्या मिल जाता है ये सब करके?
जब कोई बच्चा मिलता है ना आप जैसा और वो कहता है कि आपकी वीडियोस देखी थी, एग्जाम निकला था, और अब ये सुनने की ना अब आदत पड़ चुकी है, ये जो सुकून मिलता है ना उसके लिए हम लगे रहते हैं कि आपको कामयाब देख के ना जो सेटिस्फैक्शन और जो हैप्पीनेस हमें मिलती है उसका कोई भी कंपैरिजन नहीं किया जा सकता। तो दोस्तों एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को सब तक पहुंचा देना, शेयर बटन पर क्लिक कर दो, लाइक करो ताकि आगे तक पहुंच जाए। चलो अब आगे बढ़ जाते हैं। अब मैं आपको डुबाता हूं English के प्यार में, आपको English से प्यार होने लगेगा। दोस्तों अभी तक हमने जितनी भी बातें सीखी हैं, पढ़ी हैं, हमें एक चीज तो बड़ी क्लियर है कि किसी भी एक कंप्लीट सेंटेंस को बनाने में हमें तीन चीजों की जरूरत पड़ती है। वो तीन चीजें क्या होती है? एक तो होता है हमारा सब्जेक्ट, एक होती है हमारी verb और तीसरा होता है हमारा ऑब्जेक्ट। इस बात में किसी को कोई भी डाउट नहीं है। अब हमने क्या किया है, हमने सब्जेक्ट अच्छे से पढ़ रखा है कि सब्जेक्ट क्या होता है, कितने टाइप का होता है, हर तरह से हमने सब्जेक्ट की प्रैक्टिस अच्छे से कर ली है हमारी प्रीवियस वीडियोस में, जो कोर्स की पहले की वीडियोस आई हुई थी। जिसने नहीं की है प्रैक्टिस, कोई घबराने की बात नहीं है, आप आराम से वीडियोस देख लेना, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं। आगे बढ़ते हैं, हमने ऑब्जेक्ट के बारे में भी देख लिया था कि भाई ऑब्जेक्ट क्या होता है। ऑब्जेक्ट भाई जिसके ऊपर काम किया जाता है, काम का असर पड़ता है, उसके भी हमने टाइप्स को देख लिया था, समझ लिया था, प्रैक्टिस कर ली थी। ये भी हमारा एकदम पक्का हुआ हुआ है, इसमें भी कोई हमें डाउट नहीं है। हमने साथ में ये भी पढ़ लिया था कि प्रेडिकेट क्या होते हैं। इन सब चीजों को तो हमारी जो बेस है वो एकदम स्ट्रांग है, क्लियर हो चुका है। अब एक बचा था हमारा verb, जो मैंने कहा कि दिल की धड़कन है भाई। क्या किसी भी सेंटेंस की दिल की धड़कन क्या होती है? ये हमारी verb होती है। English के अंदर अगर आप कुछ भी कर रहे हैं, वो एक चीज याद रख लें कि जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो हमारी यही है verb, जिस पे मैंने एक दिल लगा दिया है। ये दिल जो है ना, ये इसी के लिए बना है, ये verb नहीं है, ये दिल की धड़कन है, ये ऐसे दुख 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 करता रहता है, ठीक है। ये इतनी इंपॉर्टेंट क्यों हो जाती है दोस्तों? ये भी एक सवाल है कि ये verb जो होती है ये हमारी सेंटेंस में इतनी इंपॉर्टेंट क्यों होती है, क्या वजह है? उसकी एक बहुत बड़ी वजह मैं आपको बताने जा रहा हूं। आज मैं बताता हूं आपको verb का मतलब क्या होता है। जब आप verb का मीनिंग समझोगे ना तो आपको समझ आएगा कि verb इतनी इंपॉर्टेंट क्यों है। और देख लेते हैं verb का मीनिंग क्या होता है। आपने बचपन में क्रिया तो पढ़ी है ना आपने बचपन में? हाँ सर, हाँ हमने क्रिया तो पढ़ी थी, हिंदी के अंदर भी पढ़ाते थे हमें verb, English में भी पढ़ाते थे कि ऐसे वर्ड्स, ऐसे वर्ड्स, क्या क्रिया क्या होती है या verb क्या होती है, ऐसे वर्ड जिनसे हमें किसी काम के करने का या होने का पता चले, काम के करने का या होने का पता चले कि कहीं कोई काम हो रहा है या कोई चीज है, इसको हम क्या कहते हैं? verb कह देते हैं। क्रिया का मतलब ही क्या होता है? हिंदी के अंदर जो क्रिया होता है उसका मतलब ही क्या होता है? काम, कोई काम। अब बहुत सारे ऐसे वर्ड्स होते हैं जिनसे काम के करने का या होने का पता नहीं चलता। जैसे मैंने कहा प्रिया, प्रिया का एक वर्ड है, हाँ है, इससे कोई काम के करने होने का पता चला नहीं। मैंने कहा संदूक, संदूक से किसी काम के करने होने का पता चला नहीं। मैंने आपसे कहा कागज, पेपर, उससे किसी काम के करने होने का पता चला नहीं। मैंने कहा चलना, आ, यानी कोई काम हो रहा है, चलना।
मारना, पीटना, खाना, खाना पकाना, इन सब में काम के करने का मुझे पता चल रहा है। है कि नहीं? समझ पाए हो कि नहीं? हाँ हाँ सर, इतना तो समझ में आ गया कि बहुत सारे ऐसे वर्ड्स अब हम सोच सकते हैं जिसमें काम के करने का हमें पता चलता है या चल रहा है। इतना क्लियर है कि नहीं? बिल्कुल क्लियर है। अच्छा, और दूसरा होना, अब ये सर होने का मतलब मैंने आपसे कहा वो वहां है, वो वहां है, है से क्या पता चला कि वो चीज वहां पर है, वो चीज वहां पर है। मैं वहां था, वहां था होने से क्या पता चला कि कोई चीज वहां पर थी, उससे पता चला कि नहीं? हां पता चला। तुम यहां हो, यहां होने से, होने का पता चला कि भाई यहां पे मौजूद है, है कोई काम यहां पे हो नहीं रहा, कोई एनर्जी नहीं लग रही, कोई मेहनत नहीं हो रही, लेकिन कोई चीज है, उसकी मौजूदगी का हमें पता चल रहा है। तो यहां से हमें समझ में आया कि वो भी क्या होगी, एक verb होगी। तो मोटा मोटा मुझे ये समझ में आया कि English के अंदर जब हम कोई सेंटेंस बना रहे होते हैं, उन सेंटेंसेस में verb का इस्तेमाल जरूर हो रहा होता है, क्योंकि बिना verb के तो कोई सेंटेंस बन ही नहीं सकता। इतना क्लियर कर लो, क्लियर हो चुका है। अब वो जो verb होगी ना दोस्त, वो verb ना हमेशा दो तरह की इस्तेमाल हो रही होंगी। या तो सीधा सा उसमें कोई काम हो रहा होगा, खाना पीना, हंसना, मारना, रोना, सोचना, लेना देना, हारना जीतना, जितने भी वर्ड्स आप सोच सकते हो जिनमें काम हो रहा हो, और इनके आखिर में ना ना की आवाज आएगी। जीतना, पका ना, खा ना, सोच ना, ये verb की खासियत है, पहचान मैं आपको बता रहा हूं। क्या कहा मैंने आपसे? मैंने कहा कि जिन verb से जो, जो भी verb होती है, जो जिनसे पता चलता है कि कोई काम हो रहा है, उसके हिंदी के आखिर में, उसके हिंदी के आखिर में ना की आवाज होती है। सोचना, पीना, खाना, जाना, आना, लेना, देखो ना की आवाज आ रही है, सब में आ रही है कि नहीं? ठीक है, तो हमें समझ में आ गया कि verb तो होती ही होती है। और एक दूसरी तरह की verb होती है जिसमें कोई काम नहीं होता, लेकिन कोई चीज है या थी, इसका हमें पता चलता है कि मैं यहां हूं, तुम वहां हो, वो वहां थी, वो खुश था, वो खुश है, वो उदास थी। इस तरह से मैं एक स्टूडेंट हूं, तुम एक टीचर हो, वो एक प्यारा बच्चा है। यहां कोई काम थोड़ी था, लेकिन यहां कोई चीज मौजूद थी, काम किसी चीज के होने का मुझे पता चल गया। तो समझ में आई verb ki definition आज पहली बार लगा कि हाँ verb क्या होती है, अब समझ में आया? बिल्कुल आया। क्या मजा सा आने लगा, क्या इंटरेस्ट सा पैदा होने लगा? हाँ होने लगा। ठीक है जी। अब मुझे अगर कोई सेंटेंस बनाना है मेरे दोस्त, अगर मुझे कोई सेंटेंस बनाना है तो मुझे क्या करना है? मुझे कुछ भी नहीं करना, सब्जेक्ट की English बना दूंगा, है ना, verb की जो English होगी वो English का वर्ड वो रख दूंगा, और एक ऑब्जेक्ट होगा उसकी English बना दूंगा। इस तरह से मैं पूरा अपना एक सेंटेंस बना सकता हूं कि नहीं बना सकता? बिल्कुल बना सकता हूं। इसमें कौन सा लंबा चौड़ा काम है, बस ऐसे English बनती है। सच बता रहा हूं, जितनी आप English लिखी हुई देखते हो, आप पढ़ते हो, आप बोलते हुए सुनते हो, सारी English इसी तरह से बनती है। सारा खेल किसका है? verb का खेल है। कैसे? वो बताता हूं। अभी हमने मोटा मोटा क्या सीखा कि जो भी verb होती है ना, verb दो तरह की होती है। verb दो तरह की होती है। कौन सी? एक तो काम वाली। कौन सी? एक तो काम वाली जिसमें काम हो रहा होता है। एक दूसरी कौन सी होती है? दूसरी कौन सी होती है? दूसरी वो होती है जिसमें कोई काम नहीं होता, जिसे मैं कह सकता हूं ना काम वाली। कह सकता हूं कि नहीं कह सकता? अब मैं आपसे इसी बात को दूसरी तरह से कहना चाहता हूं। आप जितनी भी सेंटेंस English में बोलते हो, आप जितनी भी हिंदी में बोलते हो, चलो हिंदी में आप जितनी भी बातें करते हो अपनी डेली लाइफ के अंदर, जितनी भी बातें करते हो, जितनी भी व्हाट्सएप पे करते हो, फेस टू फेस किसी से बातें करते हो, जरा सोच के बताओ, जरा सोच के बताओ आप क्या बातें करते हो? क्या उनमें कोई verb होती है, काम वाली या ना काम वाली? हाँ होती है ना। सोचते हैं, या आप ऐसे ही तो बोलते हो यार मुझे लगता है। अब लगना मतलब मैं ऐसा फील करता हूं, महसूस करता हूं, काम वाले verb आई क्या आई? बिल्कुल आई। मैं वहां जाना चाहता हूं, जाना चाहता हूं, कहीं जाना चाहना, ये भी एक वर्ड है, है ना, ये भी एक verb है। verb है कि नहीं? हाँ, या, आ, मैं ना अच्छा फील नहीं कर रहा हूं, या महसूस करना एक verb है कि नहीं? हाँ verb है। आ, मुझे तुमसे मिलने का दिल है, यानी मेरा दिल का मिलने का मन हो रहा है, मेरा मेरा मैं मिलना चाहता हूं, है ना, ये भी एक काम हो रहा है, हाँ हो रहा है। आ, मैं अच्छा महसूस कर रहा हूं, अच्छा महसूस करना, महसूस करना एक और वो आ गई है ना। आ, मुझे वहां जाना अच्छा लगता है, मेरा खाने का मन है। जितनी भी ये सारे वर्ड आप बोलते हो अपने डेली लाइफ में, है ना, कि कोई चीज तुम पसंद कर रहे हो, नहीं पसंद कर रहे हो, जो भी काम कर रहे हो, कहीं ना कहीं सब में verb का इस्तेमाल कर ही रहे होते हो। तो ये जो काम वाले sentences होते हैं ना, ये हम बहुत बोलते हैं। तो मैं टोटल मिला के कह सकता हूं कि जितनी भी हम हिंदी में sentences या जो भी हम बातें कर रहे होते हैं, वो दो तरह की बातें कर रहे होते हैं। एक तो जिसमें काम हो रहा होता है, लेकिन एक दूसरे भी सेंटेंस होते हैं जो आप बोलते हो, वो क्या, मैं मैं ठीक हूं, यहां कोई काम नहीं हो रहा होता, आ, मैं यहां हूं, तुम वहां हो, वो वहां है, वो खुश है, वो उदास है, मैं अच्छा नहीं हूं, यह गलत है, यह सही है, इस तरह के भी हम sentences बोलते हैं। वो कौन से वाले हुए? ना काम वाले। क्या उनमें verb नहीं है? है, लेकिन वो वो वाली verb नहीं है जिसमें काम हो रहा होता है, वो वो वाली verb है जिसमें बस इतना पता चल जाता है कि कोई चीज है या नहीं है, बस इतना पता चल जाता है। तो क्या वो sentences नाकाम वाले हुए? बिल्कुल हुए। अब मैं इस बात को थोड़ा सा अब grammar जो रूल बने उसकी तरह से समझा देता हूं। देखो आपको सब कुछ समझ में आ चुका है ना, आ रहा है ना, देखो मजा आएगा आपको। इसी को ना रटवाया जाता है बेकार में, मुझे नहीं समझ आता क्यों रटवाते हैं।
ये जो काम वाले सेंटेंसेस है ना, ये काम वाली जो verb है, जो काम वाली जो verb है ना, उसको अंग्रेजी में पता है क्या कह दिया गया grammar की दुनिया में? उसे कह दिया गया action verb. क्या कह दिया गया? उसे कहा गया action verb, क्योंकि उसमें कोई एक्शन हो रहा होता है, है ना, उसे क्या कहती है? Action verb. और जिसमें नाकाम वाले, जिसमें कोई काम नहीं हो रहा होता, बस पता चल रहा होता है कि ये चीज है या नहीं है, अच्छी है बुरी है, स्टूडेंट है टीचर है, डॉक्टर है इंजीनियर है, ठीक है गलत है, इस तरह की जो बातें हो रही होती हैं उनको कह दिया गया helping verb. क्या कह दिया गया? Helping verb. लेकिन मजे की बात, ये चीज याद रखना, क्या चीज याद रखना कि कोई भी सेंटेंस होगा verb जरूर होगी, चाहे ये वाली हो चाहे ये वाली हो, बिना verb के सेंटेंस थोड़ी बना लेते हैं हम। क्या कहना चाहता हूं मैं आपसे कि हमने अभी देखा था कि कोई सेंटेंस बनाने के लिए बिना verb के कोई सेंटेंस नहीं बनता, verb जरूर होगी। लेकिन अगर कोई काम हो रहा होगा तो भाई काम वाली verb लगा देंगे, काम वाली verb वो जो वर्ड है English का वो लग जाएगा। जहां कोई काम नहीं हो रहा होगा helping verb लगा देंगे। इतना क्लियर हुआ? थोड़ा माइंड क्लियर हो रहा है, हो रहा है, हो रहा है ना, हो रहा है। चलो अब अब एक बात और बताऊं मैं आपको, अब अब आपको एक राज की बात बता देता हूं मैं, किसी से बताना मत आप लोग, पहले प्रॉमिस करो किसी से बताओगे नहीं, नहीं बताओगे? सुनो, हम जितनी भी English बोलते हैं या जितनी भी English पढ़ते हैं उसमें जो सबसे ज्यादा sentences बनाए जाते हैं ना, वो एक काम वाली verb के बनाए जाते हैं। 70% जो English बोली जाती है या लिखी जाती है या पढ़ी जाती है उसमें एक काम वाले होते हैं। सोचना, आना, जाना, सब में काम होता है। अब सोच के देख लो ऐसा क्यों होता है। भाई हम जो बातें करते हैं उनमें हम काम की ही बातें कर रहे होते हैं। किसी भी चीज का काम, सोचना भी तो एक काम है, है ना। सोचना पड़ता है भाई, एनर्जी लगती है, जहां भी एनर्जी लगती है वो एक काम होता है। जरूरी नहीं कि मशीन चलाना ही एक काम है या बोझा उठाना ही एक काम है या ऐसे करना ही काम है, नहीं, बैठे बैठे कुछ मुस्कुराना भी एक काम है, कुछ सोचना भी एक काम है, महसूस करना भी एक काम है। जरूरी नहीं काम के लिए आपको बहुत सारी एनर्जी लगानी पड़े, ठीक है। तो 70% जो हम English बोलते हैं या English बनाते हैं वो होती है काम वाली। कौन सी काम वाली? कौन सी होती है? काम वाली होती है। जो 30% या कह सकते हैं 25 टू 30% जो English होती है हमारी, वो होती है जो helping verb से बनती है, जो इसका सिर्फ साथ देती है। क्या देती है? साथ देती है। और क्या मैं कह सकता हूं सर, क्या मैं कह सकता हूं कि इन दोनों को मिला के ही पूरी English बनाई जाती है? जी हां, बिल्कुल सही बात है। इन दोनों को मिला के, काम वाली verbs और ना काम वाली verbs को मिला के जो हम sentences बना देते हैं, इसी में पूरी English की दुनिया समा जाती है और ऐसे ही English बनती है। सर मजा आ गया, क्लियर हो गया एकदम, सिराने की तरह आपने इसको बिल्कुल खोल के बता दिया, पोस्टमार्टम कर दिया। अब ये बता दो इनके रूल्स क्या है, रूल्स कैसे बनाएंगे? अरे कोई रूल नहीं है, कोई रूल है ही नहीं, यही रूल है, सब्जेक्ट रखो, verb रखो और ऑब्जेक्ट रखो, यही सबका रूल है। है? यही है सबका रूल। हाँ, अब इसमें कुछ छोटे मोटे मसाले पड़ेंगे, छोटी मोटी खट्टी मीठी चीजें डालेंगे इसका टेस्ट बढ़ाने के लिए, पहचान करने के लिए कि कौन सा काम वाला कौन सा नाकाम वाला है, या कुछ इस तरह की छोटे मोटे रूल है। मोटा मोटा तो यही है ना, मोटा मोटा तो यही है। verb समझ में आ गई ना, बिना verb के कोई सेंटेंस नहीं। सोच के देख लो, आप कहीं भी English पढ़ो ना, देखना कोई ना कोई verb जरूर होगी। डिपेंड करता है कि वो काम वाली verb है कि नाकाम वाली। इतना तो क्लियर है ना, इतना क्लियर है ना जिसको, उसको यानी सब कुछ समझ में आ गया, वो अब English में बहुत कुछ करने वाला है, बहुत इंप्रूवमेंट करने वाला है। आओ चलो देख लेते हैं कि अब English इसी से बनेगी, सब्जेक्ट रखना है, verb रखना है, ऑब्जेक्ट रखना है, बिल्कुल इसी से बनेगी। हाँ तो सर अब मुझे बताओ, काम वाले पहले पढ़ाओगे कि नाकाम वाले? बच्चों, मेरे प्यारे बच्चों, ये जो नाकाम वाले हैं ना, helping verb वाले सेंटेंस, वो आसान होते हैं, आपको ज्यादा अंडरस्टैंडिंग करा देंगे। तो सबसे पहले ना इनको बनाना सीख लेते हैं, इनका स्ट्रक्चर समझते हैं कि कैसे सेंटेंस बनता है जो नाकाम वाले होते हैं, जिनमें कोई काम नहीं हो रहा होता, verb जरूर होती है, कोई चीज होती है या फिर नहीं होती है। आओ देखें क्या इन्हें, आओ चलो देखते हैं। दोस्तों जैसे मैंने आपसे कहा कि अब हम पढ़ने वाले हैं उन सेंटेंसेस को English बनाने का तरीका जिनके अंदर कोई काम नहीं होता लेकिन नाकाम वाले होते हैं, काम नहीं होगा लेकिन उससे पता चल जाता है कि कोई चीज है या नहीं। उसके कुछ एग्जाम्पल पहले मैं आपको देता हूं। जैसे एक सेंटेंस है, वो बीमार है। हम ऐसा बहुत बोलते हैं ना, वो बीमार है, वो बीमार था, वो बीमार नहीं है, ऐसे बोलते हैं ना। अब इसमें कोई काम तो नहीं है ना, या तो बीमार है या नहीं है, इस तरह की बात हुई है। तो इसकी English कैसे बनेगी? जैसे ये सेंटेंस हो गया, मैं अंकित हूं, मैं राजीव हूं, मैं अंजलि हूं, मैं प्रिया हूं, मैं आलिया हूं, है ना, इस तरह से, मैं आयशा हूं, इस तरह के भी सेंटेंस बनते हैं कि नहीं। मैं पूजा हूं, मैं रवि हूं, है, इस तरह के सेंटेंस, मैं Dear Sir हूं, है ना, तुम बच्चे नहीं हो। बहुत सारे ऐसे सेंटेंस होते हैं जिसमें है कि नहीं, बस ये बताते हैं। ऐसे वो खुश थी, वो खुश नहीं थी, क्या वो खुश थी, इस तरह के सेंटेंस। अब इनको बनाने का तरीका क्या, मैंने आपसे क्या कहा, वही रखना है, सब्जेक्ट verb ऑब्जेक्ट, और कुछ भी नहीं। सबसे पहले सब्जेक्ट रख देते हैं। अब सब्जेक्ट का तो हमें पता है क्या होता है सब्जेक्ट। सब्जेक्ट English बना लोगे कि नहीं? अगर कोई लड़का है, कोई लड़का और मैं उसको ऐसे बोल रहा हूं वो, वो अच्छा नहीं है, किसी लड़के की बात कर रहा हूं, तो उसके लिए क्या लगता है, ही लगता है। समझ में आता है आपको? कोई लड़की है तो शी लगता है। खुद के बारे में बात करता हूं तो आई लगा दूंगा। हम सबके बारे में बात करूंगा, हम कह के पुकारना चाहता हूं तो वी लग जाता है। इतना समझ में आता है ना? कोई एक से ज्यादा लड़का या लड़कियां उनके साथ दे लग जाता है। या कोई ऐसी चीज है हमें पता ही नहीं लड़का है लड़की है क्या है, उसके लिए हम इट का या दिस का इस्तेमाल करते हैं। इतना सबको क्लियर है। मैंने लास्ट वीडियो में जब सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट पढ़ाए थे, या इससे लास्ट वीडियो जिसमें हमने पर्सनल प्रोनाउन पढ़ाए थे आपको, उसमें ये चीज बहुत अच्छे से हमने सीख ली थी। एक बार आपको मैंने रिवीजन करा दी उसकी। आओ देखते सेंटेंस बनाते हैं। वो बीमार है, ये सेंटेंस था। इसका सब्जेक्ट तो मुझे समझ में आता है, क्या है सब्जेक्ट इसका, वो, वो कौन, कोई लड़का, वो बीमार है। अब वो कोई लड़का हो सकता है, कोई लड़की। तो इसकी तो English में झट से बना दूंगा कि नहीं? हाँ सर झट से बना दोगे आप। सबसे पहले सब्जेक्ट की English क्या बन जाएगी, ही या शी। मैं मान रहा हूं कोई लड़के के बारे में बात हो रही है, ही, बीमार को English बोलते हैं इल। क्या बोलते हैं? इल। इल या फिर सिक बोल देते हैं। अब आपको जरूरत पड़ेगी इनकी, जिसे हम कहते हैं helping verb. कौन सी verb? Helping verb. ये जो नाकाम वाले sentences होते हैं ना, इन्हें बनाने के लिए हमें helping verb की जरूरत पड़ती है। नाकाम वाले sentences को जो verb होती है, नाकाम वाले जो sentences होते हैं जिनमें कोई काम नहीं हो रहा होता, बस चीजें होती हैं या नहीं होती हैं, उसमें जिस verb का इस्तेमाल होता है, जिन verbs का इस्तेमाल होता है, वो verbs यही होती हैं, is, am, are, was, were, has, have, had. इतना क्लियर हो गया आपको? बस इतनी होती है। हाँ बच्चा लोग, इतनी होती है, टेंशन लेने की जरूरत है ही नहीं। इन्हीं का इस्तेमाल करते हुए हम ढेर सारे sentences बना सकते हैं। आओ बनाएं, आओ चलो पहले देख लेते हैं। एक तो होता है इज, जिसकी हिंदी आपने रट रखी है, इसका मतलब है होता है, है ना, किसी भी सिंगुलर के लिए, क्या कोई भी सिंगुलर यानी एक है, उसके बारे में अगर बात हो रही होती है ना, उसको बनाने के लिए हम इज का इस्तेमाल करते हैं। अगर मेरा सब्जेक्ट कोई एक है, कोई एक है, एक से ज्यादा नहीं है, तो उनके साथ इज आ जाता है। दूसरा क्या होता है? हूं, ये हमेशा आई के साथ लगता है। किसके साथ? हमेशा आई के, भाई I am, मैं हूं, I am, ऐसे लग जाता है। हमेशा आई के साथ आएगा, ना ही ना शी, किसी और के साथ आएगा ही नहीं। हमेशा एम किसका साथी है भाई? आई। इनकी जोड़ी बिल्कुल, अ, जि-, जिसे बोलते हैं ना राम मिलाई जोड़ी होती है ना, वही है, इनको कोई अलग नहीं करता भाई। एम का साथ हमेशा आई देता है। एक होता है आर, आर का इस्तेमाल प्लूरल के साथ होगा। मेरा सब्जेक्ट है, मेरा जो सब्जेक्ट है वो एक से ज्यादा है, क्या है? एक से ज्यादा है, एक से ज्यादा लोगों की बातें हो रही है, या फिर यू है, यू भी तो हमेशा एक से ज्यादा ही हो सकता है ना, इसलिए यू को भी हम प्लूरल मानते हैं। यू तो एक, सिर्फ एक बंदा सामने बैठा है, अगर एक हजार लोग भी सामने बैठे होते हैं उनको भी तो हम यू ही कह के बुलाते हैं, इसलिए यू को क्या माना जाता है? प्लूरल माना जाता है, एक से ज्यादा माना जाता है। तो आर किसके साथ लग जाता है? जो भी एक से ज्यादा होते हैं, जिसमें यू हो गया और किसी और का नाम हो गया, जैसे बॉल की जगह बॉल्स हो गए, बहुत सारी बॉल्स हो गई, बहुत सारे लड़के हो गए, उनके साथ हम क्या लगा देते हैं? यू लगा देते हैं। इज इट क्लियर और नॉट? ठीक है। अच्छा, वी के साथ क्या लगेगा? आर लग जाएगा। हाँ, वी भी एक से ज्यादा लोग होते हैं, तो सब्जेक्ट अगर वी है तो उसके साथ भी आर हो जाएगा। हिंदी में इसकी आवाज है या हो में आएगी कि हम हैं, हम नहीं हैं, तुम हो, इस तरह से, है ना। इज एम आर तो समझ में आ गया सर। फिर ये वॉज वर क्या है? अब ऐसा भी तो हो सकता है कि जो बातें आप कर रहे हो वो आज में ना कर रहे हो, वो पुरानी कोई बात हो, वो पुरानी कोई बात हो जिसे हम पास्ट कह देते हैं। पहले आपने कहा कि मैं बीमार हूं, अगर मैं कहना चाहता हूं मैं बीमार था, पुरानी बात थी, तो अब हूं के लिए, मैं बीमार हूं के लिए आप एम तो नहीं लगाओगे ना, अब बदल जाएगा रूल, अब रूल बदल जाएगा। तो पास्ट का दिखाने के लिए कि वक्त अलग है, उसके लिए हम क्या करेंगे, हमने कुछ पहचान बनाई, हमने था की और थी की आवाज निकालने के लिए वॉज लगा दिया। क्या लगाया? वॉज लगा दिया। इसका इस्तेमाल किस किस के साथ होगा? आई के साथ होगा, और जितने भी सिंगुलर से ना एक है उनके साथ लग जाएगा। ठीक है। अब वर, वर खुद ही आप तुक्का भी लगाओगे ना, आपको समझ में आ गया कि थे की आवाज यानी एक से ज्यादा जो प्लूरल होते हैं, जैसे यू हो गया, वी हो गया, उनके साथ क्या लग जाएगा?
वर का इस्तेमाल हो जाएगा, ठीक है। अभी एग्जाम्पल ढेर सारे भाई, करोड़ों एग्जाम्पल मैंने आपके लिए बना के रखे हैं, वो सब समझ लेंगे। अभी बस यहां पर थोड़ा सा फोकस करो, आओ बिल्कुल फोकस टूटने ना पाए। देखो बिल्कुल आप करीब हो, बहुत करीब हो आप English को सीखने के लिए, बिल्कुल माइंड में फिट बैठेंगी अब चीजें। अब हैज हैव हैड का क्या रोल है, इनको देखा जाए ना, ये ऐसे पेयर है, ये इस तरह से, ये एक हो गया और आपका ये एक हो गया, ये ना एक तरह से ये इनका जोड़ा बना हुआ है सबका, ये एक हुआ, ये एक हुआ और ये एक हुआ। ये तीन तरह से हम इसको क्लासिफाई कर सकते हैं। ये प्रेजेंट में अगर आज में अभी में कोई बात हो रही है तो इनका इस्तेमाल करते हुए सेंटेंस बन जाएंगे, हूं है हो वाले, है ना। पास्ट की बात होगी, बीते हुए कल की, तो वॉज वर से सेंटेंसेस बन जाएंगे, था थी थे करके, है ना। क्लियर हो रहा है। हैज हैव हैड, इनका क्या इस्तेमाल है? कभी कभी हम कहते हैं ये चीज मेरे पास है, मेरे पास वक्त है, मेरे पास खूबसूरती है, मेरे पास नॉलेज है, मेरे पास पैसा है, मेरे पास पैसा नहीं है, मेरे पास नॉलेज नहीं है, मेरे पास खूबसूरती नहीं है, मेरे पास तुम नहीं हो। इस तरह की जो सेंटेंसेस होते हैं जिसमें पास होने, किसी चीज के पास होने या ना होने के बाद में बात की जाए, जो चीज पास हो, चाहे वो दिमाग में हो, चाहे आपके हाथ में हो, कहीं पे भी हो, बस पास हो, उसके लिए हम किसका इस्तेमाल करते हैं? हैज, हैव और हैड का। अब इसमें भी रूल थोड़ा सा तुक्का लगाओगे तो समझ में आ जाएगा कि भाई जो सिंगुलर होगा उसके साथ तो हैज का इस्तेमाल हो जाएगा, किसके साथ? सिंगुलर्स के साथ। जो प्लूरल होगा उसके साथ हैव का इस्तेमाल हो जाएगा। लेकिन मजे की बात यह है कि आई के साथ भी हैव लगेगा, बस ये चीज याद रखने की है, ठीक है। चलो, और हैड का इस्तेमाल कब हो जाएगा? भाई ये तो प्रेजेंट में थे, ये दोनों तो प्रेजेंट में बात कर रहे थे, हैज और हैव। अब पुरानी बात हो, मेरे पास पैसा था, अब पास्ट में चले गए, भाई ऐसे भी तो सेंटेंस बनता होगा कि नहीं बनता होगा? क्या ये रूल मैं जानबूझ के बना रहा हूं? क्या मेरा दिमाग खराब हो गया है? क्या मैं मैं सर चकरा गया जो मैं बेवकूफों की तरह रूल बनाने लगूंगा? नहीं, लॉजिकल है भाई। मैं ऐसा भी तो कह सकता हूं मेरे पास तुम थे, वो नाटक भी तो आता था कि मेरे पास तुम हो, ऐसा भी तो नाटक आता था ना, मेरे पास तुम हो। अब उसकी English क्या बनेगी सोचो ना, बना सकते हो? सब्जेक्ट रखो, ये वाली verb रखो, ऑब्जेक्ट रख दो, लो बना दिया तुमने, ठीक है। ऐसे ही अब वो बात पास्ट में तो बात हो सकती थी, जैसे पास्ट में बीते हुए कल में अगर मैं कहना चाहूं कि मेरे पास तुम थे, मेरे पास पैसा था, मेरे पास वक्त था, मेरे पास मौका था, तो था थी, पुरानी बात हो गई, पास होने के बारे में थी, तो वहां हेड का इस्तेमाल होना शुरू हो जाएगा। क्या सारी चीजें एकदम क्रिस्टल क्लियर है? क्या औरों को भी पढ़ा दोगे आप? ये पढ़ा दोगे? बिल्कुल पढ़ा दोगे। आओ चलो अब एग्जाम्पल आपके सामने रखें, इनको एकदम चीर फाड़ देते हैं जल्दी से। आओ जल्दी देखते हैं। वो बीमार है, वो बीमार है, क्या उसके पास कुछ है? नहीं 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 नहीं, उसके पास थोड़ी कुछ है। बस ये कहना चाह रहे हैं कि क्या वो बीमार है कि बीमार नहीं है। बीमार है तो English कैसे बनेगी? सब्जेक्ट आया, verb लगा दो। क्या verb लगाओगे है के लिए? एक सिंगुलर ही तो है, सिंगुलर के साथ तो इज लगा देते हैं, आई होता तो एम लगा देते, प्लूरल होता तो आ लगा देते। तो सब्जेक्ट के बाद पहले क्या लगाओ? सब्जेक्ट तो लगा दिया मैंने, ये रहा। अब क्या लगानी थी? verb लगानी थी। verb कौन सी लगाऊं मैं? verb कौन सी लगाऊं मैं यहां पे? यहां पे verb कौन सी लगाऊं मैं? इज लगा दूं कि नहीं? He is ill, इल मतलब होता है बीमार होना, ठीक है। इज इट क्लियर और नॉट? अच्छा, एक चीज मैं आप लोगों से पूछना चाहता हूं कि मैं आपके सामने जो एग्जाम्पल लिखता हूं उसकी जो स्क्रिप्ट होती है, जो लिपि होती है, वो मैं English ही लिखता हूं, व्हाट्सएप वाली जो लैंग्वेज होती है। हिंदी देवनागरी लिपि में नहीं लिखता, क्योंकि इससे बहुत सारे लोगों को दिक्कत हो जाती थी, जो मान लो जो हिंदी नहीं जानते, कुछ साउथ इंडियंस भी होते हैं, कुछ हमारे, है ना, उन लोगों को नहीं पता होती है, बाहर से कोई कोई देख रहा होता है, नेपाल से देख रहा होता है, उनको हिंदी जिनको नहीं आती, इसलिए मैं हिंदी का इस्तेमाल नहीं करता हूं, मैं English को English में बहुत पढ़ा देता हूं। क्या ये तरीका सही है या चाहते हो देवनागरी लिपि में? कॉमेंट में भर देना कॉमेंट जो भी आप चाहते हो, जिससे मुझे पता चल जाए, ठीक है। कर दोगे इतना काम? मैं आपके लिए जैसा आप कहोगे वैसा हो जाएगा। ऐसे ही मैं अंकित हूं, मैं के लिए क्या लगाओगे? मैं, मेरी बात हुई आई, आई, और आई के साथ फिर verb, verb आ जाएगी। verb क्या होगी? आई की हमेशा एम ही रहेगी भाई, आई और एम का तो चोली दामन का साथ है। आ जाओ, आई के साथ लगा दिया मैंने एम, और फिर क्या आ जाएगा लास्ट में? अंकित आ जाएगा, I am अंकित, बात ही खत्म, बन पा रहा सेंटेंस। ऐसे ही तुम एक टीचर हो, तुम एक टीचर हो, लास्ट में आवाज किसकी है? हो की, कि तुम, तुम कौन है? तुम की English सबसे पहले बना दूंगा यू, और यू के साथ क्या लगाऊंगा? इज लगा दूं क्या? यू के साथ इज लगा रहा हूं, नहीं नहीं मैं तो इज लगा रहा हूं, अच्छा इज नहीं लगाने दे रहे, एम लगाने दो, एम लगाने दो, नहीं नहीं आई के साथ आएगा तो क्या आ जाएगा? यू आर अ टीचर। क्या कुछ मुश्किल हो रही है इसे बनाने में? क्या हिंदी से रटना पड़ रहा है? नहीं सर, सब कुछ तो क्लियर है, इसमें कोई काम नहीं हो रहा है, इसमें बस बताया जा रहा है टीचर हो कि नहीं हो, बीमार हो कि नहीं हो, अंकित हूं कि नहीं हूं, है ना। आ जाओ, वो खुश थी, वो खुश थी। अभी ना बहुत बड़ा सस्पेंस मैंने आपके लिए बचा के रखा है, खुशी के मारे चीखें निकल जाएंगी। अभी एक बात बताऊंगा, बस इसको देखते रहो। अभी वो खुश थी, अब ये थीमा आ गया, थीमा आ गया, थी की आवाज निकालनी है। वो, वो का मतलब कौन? कोई लड़का या लड़की? लड़का है, लड़का नहीं, लड़का ही लिख देता हूं। मेरा क्या दिमाग खराब है जो मैं लड़के के लिए ही यहां पे ही लिखूंगा वो के लिए? नहीं भाई, थी लड़की होती है, लड़की को ही तो थी बुलाते हो, तो क्या यहाँ शी लिख दूं? हाँ शी लिख दो, शी के साथ वर लगा देता हूं, है ना। नहीं सर, यहाँ चीख चीख कर आपने हमें बताया तो था कि सिंगुलर्स के साथ और आई के साथ तो वॉज लगता है, शी वॉज। और खुश होने की English क्या हो जाती है? हैप्पी। क्लियर है कि नहीं? खुशी, शी वॉज खुश थी, she was happy. Is it clear और नॉट? बिल्कुल क्लियर हो रहा है। अभी ऐसे थोड़ी जाने दूंगा, अभी तो मैं आपको और एग्जाम्पल कराऊंगा, आपके सामने एक और एग्जाम्पल है। अब थोड़ी स्पीड बढ़ाते हैं जल्दी। हम दिल्ली में थे, सबसे पहले हम के लिए वी, थे की आवाज आई ना, पास की बात थी, वर हुआ, वी वर। और कहां थे? दिल्ली में, इन दिल्ली। क्या सेंटेंस बना पा रहे हो? बना पा रहे हो? देखो बड़े बड़े अभी सेंटेंस बनाओगे आप, बनाओगे आप, आप जी हां आप, जिससे कुछ नहीं होता था वो करके दिखाएगा। आओ, उसके पास एक पेन है, उसके पास, ओ my गॉड, कुछ इसमें थोड़ा सा मसाला है, उसके पास है, पास है। और सर पास के लिए तो आपने बताया था ना हैज हैव हैड, उसके पास है, उसके पास खुशी है, उसके पास पेन है, उसके पास दुनिया, उसके पास तुम हो, उसके पास मैं हूं, उसके पास क्लास है, उसके पास सपोर्ट है। किसी भी तरह की चीज जो पास है, चाहे वो दिखती है नहीं दिखती है, दिल में है, दिमाग में है, हाथों में है, बाहों में है, कहीं पे भी है, कहीं पे भी है, सबके लिए क्या आ जाएगा? सबके लिए क्या आएगा? हैज हैव का ही इस्तेमाल होगा। अब उसके पास एक पेन है, उसके लिए क्या English बनाऊं? सब्जेक्ट के लिए क्या English बनाऊं? उसके पास ही ही आएगा कि नहीं? हाँ ही या शी आ जाएगा, शी भी आ सकता था, हमें पता नहीं थे कि लड़का है कि लड़की, इसलिए ही लगा दिया। ही के साथ क्या लगेगा? ही हैज अ पेन। क्या बनाने में आसानी हुई? हाँ आसानी हो रही है, ही हैज अ पेन। आज नेक्स्ट देखते हैं, हमारे पास वक्त है, हमारे पास है, हमारे की English लगा दूं अवर, अवर बना देता हूं, अवर बना देता हूं, हमारा की English अवर होती है। नहीं सर ये क्या कर रहे हो, ये क्या कर रहे हो? आपने हमें लास्ट वीडियो में, इससे पहले की जो वीडियो थी जिसमें मैंने पर्सनल प्रोनाउन के बारे में पढ़ाया था क्लास फोर्थ के अंदर, जो हमारे कोर्स की क्लास फोर्थ थी, उसमें आपने हमें चीख चीख के पढ़ाया था कि हमारा, तुम्हारा, इनकी रटनी नहीं है English. हमें हमें ये याद रखना है कि अगर सब्जेक्ट की तरह इस्तेमाल हो रहा हो तो सब्जेक्टिव केस आ जाएगा। यहां पे सब्जेक्टिव केस होगा इसका वी, ना कि अवर, है कि नहीं? अब पास होने की बात है, क्या लग जाएगा वी के साथ? हैव लगेगा कि नहीं, क्योंकि प्लूरल है। और टाइम, वक्त का English क्या होती है? टाइम। क्या सेंटेंस बन गया वी हैव टाइम? बिल्कुल बन गया। मजा आ रहा है कि नहीं? आओ देखते हैं कुछ और। उसके पास मौका है, किसके पास? उसके पास, कोई भी लड़का हो सकता है, कोई भी लड़की। ही हैज, और यहां पे मौके के लिए क्या आ जाएगा? चांस या फिर अपॉर्चुनिटी। Is it clear और नॉट? कोई भी सेंटेंस सोचो जिसमें कोई चीज पास है या कोई चीज है या नहीं है, बस काम नहीं होना चाहिए, उसकी हर सेंटेंस की English आप बनाने लायक हो चुके हो। आपको मैंने इस लायक कर दिया है, आपको खुशी मनानी चाहिए। अभी सस्पेंस बना हुआ है, सस्पेंस बना हुआ है, वो मैं आपको जरूर बताऊंगा। अभी थोड़ा हल्का हाथ रखते हैं, आओ देखते हैं। उनके पास सपोर्ट था, अब था की बात हो गई, अब था की बात हो गई, इसके लिए मैं क्या करूं, इसके लिए मैं क्या करूं? मैं कोई घबराऊंगा नहीं। था हो गई ना, पास की बात में हैज लगता था, अब उसको हेड बना देंगे पास्ट के दिखाने के लिए। उनके पास एक से ज्यादा लोग थे, ही या शी लगाऊं क्या? नहीं नहीं, दे लगाओ सर, दे आपने हमें बता रखा है इस बारे में क्लास फोर्थ के अंदर। दे हैड, और सपोर्ट की English क्या होगी? सपोर्ट। क्या इसमें कोई दिक्कत आ रही है मेरे दोस्तों? सोचो, मैं आपको चैलेंज करता हूं इस चीज के लिए कि सोच लो, कोई भी सेंटेंस दुनिया का सोच के दिखा दो जिसमें काम नहीं हो रहा, इस तरह की बात हो रही है कि कोई चीज है, पास है, पास नहीं है, वो सेंटेंस आप बनाने लायक हो। अभी कॉपी पे बना के दिखा दोगे आप मुझे, अभी दिमाग में बना दोगे, कॉपी भी छोड़ दो, भूल जाओ कॉपी वॉपी भी, सब्जेक्ट रखिए, verb रखिए, ऑब्जेक्ट रखिए, खत्म बात। अभी छोटा सा मसाला जो है वो मैं आपको बता दूंगा, वो मैं आपको बता दूंगा, कोई दिक्कत ही नहीं है। आज प्रैक्टिस करते हैं, कुछ कुछ सेंटेंसेस की प्रैक्टिस करवा देता हूं। आज बहुत सारे सेंटेंस प्रैक्टिस करने के लिए सर आपने तो हमारे लिए, क्योंकि आज मैं ना आपको ऐसे ही नहीं भेजूंगा, आपके अंदर एकदम चेंज आएगा, चेंज करवा के भेजूंगा। वो एक डॉक्टर है, वो एक डॉक्टर है, इसकी English क्या बनानी है? वो वो एक डॉक्टर है, कोई भी लड़का हो सकता है, कोई भी लड़की। शी आ जाएगा, उसके बाद फिर verb रखूं, verb रखूं, हाँ सर verb क्या होगी ये देखना है, है, है के लिए क्या आएगा, सिंगुलर है तो शी इज, क्या है वो एक डॉक्टर, she is a doctor. क्या क्लियर हो पा रहा है कि नहीं? बिल्कुल क्लियर हो पा रहा है कि नहीं? आज नेक्स्ट देखते हैं। तुम अच्छे नहीं थे, अरे भाई इसमें सर ये नहीं आ गया, इसमें सर ये नहीं आ गया, इसको कैसे बनाऊं? नहीं की English मैं आपको बता देता हूं क्या होती है, नॉट होती है। नहीं की English क्या होती है, एन ओ टी, नॉट होती है। बस ये ऐड कर दो, करके देखें, आओ चलो करके देखते हैं। सबसे पहले तो सब्जेक्ट ही आएगा, तुम अच्छे नहीं थे। कौन अच्छा नहीं था? आंख बंद करके यू लिखा, और थे की बात हुई है ना, बीते हुए कल की बात थी, तो क्या मैं यहां पे आर लगाऊंगा? नहीं नहीं नहीं, वर लगाऊंगा, है ना। तो you वर और अच्छे नहीं थे, you were good. पहले हमने बनाए जो हम वैसे नॉर्मल बनाते हैं। अब मुझे बोलना था नहीं थे, अभी तो क्या बन रही है, you were good, तुम अच्छे थे। अब क्या बीच में नॉट लगा दूं क्या? हाँ नॉट लगा देता हूं। क्या ये सेंटेंस बन गया? हाँ बन गया, you were not good. क्या सही है? हाँ बिल्कुल सही है सर। आपने कैसे बना लिया? आपको तो मैंने पढ़ाया भी नहीं। हाँ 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 सर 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 कुछ बताओगे क्या? हाँ मैं आपको बताता हूं, हमने सेंटेंस के टाइप वाली एक वीडियो पढ़ी थी, कोर्स की थर्ड वीडियो थी if I am not wrong. उसमें मैंने सेंटेंस के टाइप बताए थे कि अफर्मेटिव होते हैं, नेगेटिव होते हैं, और एक होता है इंटरोगेटिव, और ये वो टाइप होते हैं जो English में सबसे ज्यादा इस्तेमाल होते हैं। क्या मैंने आपको पढ़ाया था? हाँ पढ़ाया था। उसमें जितने भी हमने पढ़े थे, अफर्मेटिव का मतलब हमने पढ़ा था पॉजिटिव सेंटेंस, कि हाँ ये मैं काम करता हूं या नहीं करता हूं। सब्जेक्ट verb ऑब्जेक्ट जो अभी हम रख रहे थे वो कौन से वाले सेंटेंस थे? ये अफर्मेटिव वाले थे। अब अभी जो नहीं वाला आया वो कौन सा हुआ? नेगेटिव वाला हुआ। इसमें हमने क्या चेंज करा बनाने में? इसमें हमने बहुत बड़ा कोई चेंज थोड़ी करा। हमने क्या करा? हमने सब्जेक्ट को रखा, हमने verb को रखा, हमने साथ में साथ में हमने क्या किया, हमने क्या किया, हमने verb के साथ में फिर क्या रखा, नॉट को रखा, और फिर हमने क्या करा, ऑब्जेक्ट रख दिया। क्या ये हमने स्ट्रक्चर बना दिया? हाँ हमने स्ट्रक्चर बना दिया। क्या ये, क्या ये कोई रूल है? क्या ये कोई रूल है? ये कोई रूल थोड़ी है। अरे भाई ये रूल ना है, ये तो कॉमन सेंस है, ये लॉजिक है। इसमें सीखने में, इसको याद रखने में कौन सा आफत आ जाएगी हमें? नहीं, ये नहीं रटने की चीज नहीं है। फाड़ दो वो किताबें जो इसे रूल कहती हैं, वो पन्ने फाड़ के फेंक दो, उन्हें जला दो, क्योंकि ये रूल है ही नहीं, ये तो लॉजिकल चीज है, है कि नहीं? अब लिटरली फाड़ने मत बैठ जाना, विद्या की कदर करो, ठीक है। हाँ ये तो सिर्फ एक मैं बताने की कोशिश कर रहा हूं कि अगर आप इसे रूल की तरह रट रहे हो तो बच्चों रटने की जरूरत नहीं है। तो लॉजिकल था कि अगर नहीं की आवाज आनी थी तो बस नॉट ही तो जोड़ना था verb के साथ, सब्जेक्ट verb ऑब्जेक्ट ये तो सब में रखते हैं हम, है कि नहीं? मजा है कि नहीं? अब ये इंटरोगेटिव वाला भी तो बना सकते हो। हाँ इसमें थोड़ा सा चेंज है, वो सुन लो। अगर मुझे कहना हो कि क्या वो बीमार है, क्या वो अच्छा है, क्या ये सही है, क्या तुम एक टीचर हो, क्या तुम एक स्टूडेंट हो, इस तरह की अगर मुझे बातें पूछनी पड़ जाए तो सवाल होगा कि नहीं? क्या ये एक इंटरोगेटिव सेंटेंस होगा कि नहीं? होगा ना। इसको बनाने का तरीका भी क्या सेम रखूं, सब्जेक्ट verb ऑब्जेक्ट, फिर फर्क क्या रह जाएगा? पकड़ोगे कैसे कि ये सेंटेंस अलग है, ये सेंटेंस। मैं आपसे ये कहना चाह रहा हूं कि अगर कोई इंटरोगेटिव सेंटेंस है और उसको भी मैं ऐसे ही बनाने लगूं तो उन दोनों की तो English, इन दोनों की तो English सेम हो जाएगी, फर्क कैसे पड़ेगा? फर्क डालने के लिए ना इनकी जो पोजीशन थी ना सब्जेक्ट verb ऑब्जेक्ट की, वो बदल देते हैं। आओ बदल देते हैं। कैसे? ये जो verb थी ना, verb को उठा के सबसे पहले रख देते हैं, verb को उठा के सबसे पहले रख देते हैं, फिर सब्जेक्ट रख देते हैं और फिर ऑब्जेक्ट रख देते हैं और लास्ट में क्वेश्चन मार्क डाल देते हैं। लो जी बन गया फिर से एक और स्ट्रक्चर। क्या ये रटना पड़ेगा? नहीं। क्या ये लॉजिकल है? हाँ। क्या ये आसान है? हाँ। तो करो ना, आओ चलो करते, आओ चलो करते। कहां थे हम? यहां थे। पहले तो इसको बना देते हैं कि क्या, क्या मैं गलत हूं? आ गया सेंटेंस, लो जी आ गया, आ गया सेंटेंस आ गया। इसमें सवाल पूछा गया है। पहले तो यह ऐसे होता कि मैं गलत हूं, मैं गलत नहीं हूं, तो मैं गलत हूं की English क्या बनती? I am wrong, मैं गलत हूं। लेकिन अगर इसको ही कहना होता मैं गलत नहीं हूं, नेगेटिव बनता तो क्या होता? I am not wrong. लेकिन यहां पूछ रहा है क्या मैं गलत हूं, तो सबसे पहले क्या लगा दूं? हाँ हाँ सर, helping verb सबसे पहले लगा दो, उसके बाद आप सब्जेक्ट रख दो और उसके बाद फिर ऑब्जेक्ट आ जाएगा। एम आई रॉन्ग। क्या English बन गई इसके? हाँ बन गई। क्या ये करेक्ट है? हाँ करेक्ट है। क्या grammar आपने घोल के पी ली? हाँ पी ली। ये ये अभी छोटे लेवल पे बात हो रही है, इसी लेवल को देखो अभी ऊपर लेके जाऊंगा आपका मैं। बिल्कुल आराम से देखते रहो, मजा आ रहा है कि नहीं? दिल पे हाथ रख के बताओ मजा आ रहा है कि नहीं? आगे बढ़ जाते हैं, चलो। क्या तुम्हारे पास एक पेन है? क्या तुम्हारे पास एक पेन है? अब इस तरह का सेंटेंस बनाना है हमें, अब इस तरह का सेंटेंस बनाना है। अब इसमें क्या करोगे? अब इसमें पास होने की बात हुई है, कोई चीज पास पूछ रहा है, पास होने के लिए हमेशा दिमाग में घंटी बजनी चाहिए। क्या? हैज हैव का इस्तेमाल होगा। किसके पास? तुम्हारे पास। तुम यानी प्लूरल, प्लूरल के साथ क्या लगना है? हैव लगेगा, हैज नहीं लगेगा। ठीक है, अब मजे की बात यह है, वही रूल इसमें अप्लाई करते हैं, वही रूल इसमें अप्लाई करते हैं। क्या इसके लिए अलग से स्ट्रक्चर बनेगा? नहीं सर, अलग से स्ट्रक्चर क्यों बनेगा? हमने ये पढ़ा तो है कि verb सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट आ जाएगा, क्या वो चीज यहां भी लग जाएगी? बिल्कुल कोई मुश्किल है ही नहीं, बहुत आसान है। बस इसमें हल्का सा चेंज क्या करना है वो मैं आपको सिखा देता हूं कि कभी भी आपको इस तरह के पास वाले सेंटेंसेस में इंटरोगेटिव बनाने हो, पास वाले कोई सेंटेंस हैं और उसका आपको इंटरोगेटिव बनाना हो तो उसके साथ क्या करते हैं, उसके साथ क्या करते हैं, डू या डस का इस्तेमाल कर लेते हैं। क्या करते हैं? डू या डस का इस्तेमाल करते हैं। Do does plus subject plus have और प्लस ऑब्जेक्ट, इस तरह से सेंटेंस बन जाता है। क्या इसमें बहुत बड़ी कोई आफत आ रही है? नहीं। क्या बहुत मुश्किल है? नहीं, बहुत आसान है। अब जैसे मेरे को कुछ भी बनाना होगा, अब डू किसके साथ, डस किसके साथ, भाई जो सिंगुलर होगा उसके साथ तो लगा देना डस, और जो प्लूरल होगा उसके साथ लगा देना आप डू। क्या हैव सबके साथ होगा? हाँ, सबके साथ हैव ही लगेगा, फिर हैज का कोई काम बचेगा नहीं। ये मैं आपको सिंपल तरीका बता रहा हूं, बहुत ज्यादा उलझा नहीं रहा। क्या करना है, कभी भी कोई चीज पास होने के सेंस में किसी से पूछनी होती है तो उसमें सबसे पहले डू या डज लगाओ, फिर सब्जेक्ट रखो, हैव रखो और ऑब्जेक्ट रखो, बात खत्म करो। कोई टेंशन लेनी नहीं है, मुंह पे आपके अपने आप चढ़ने शुरू हो जाएंगे। आओ चलो करके देखें इसको, हाँ करके देख लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आ जाओ सर, आ जाओ। क्या तुम्हारे पास एक पेन है? You plural था, इसके साथ डू आना था, आ गया। उसके बाद सब्जेक्ट क्या है इसमें? यू है, और उसके पास सभी के साथ क्या लगना है? हैव। लास्ट में ऑब्जेक्ट आ गया। Do you have a pen.
Do you have a copy, do you have time, do you have knowledge, do you have a comb, do you have a glass of water, है ना, इस तरह से बन रहा है कि नहीं? डू यू हैव हिम, है ना, बन रहा है कि नहीं, मजा आ रहा है कि नहीं? ऐसे ही हैव लगा के, जो भी डू लगा के आप कुछ भी सवाल पूछना चाहते हो किसी के पास, किसी से भी, वो आप बना सकते हो। इसका नेगेटिव कैसे बनेगा? नेगेटिव में भी यही कर देना, डू या डज लगा के नॉट लगा देना। अभी कोई सेंटेंस आएगा करा देंगे। आगे बढ़ जाते हैं। सर मजा आ रहा है कि नहीं? मजा आ रहा है सर, बहुत सिंपल तरीके से समझा रहे हो, तो कुछ है ही नहीं इसमें, हमें तो खामा खामे डराया जाता है English के नाम से। आ जाओ आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। कहाँ गए भाई हमारे आगे के सेंटेंस? मैं बीमार नहीं हूं। अभी आप बनाओ, आप बनाओ, बहुत आसान है। ये ठीक नहीं है, आप बनाओ। क्या ये सही है? ये मैं बना देता हूं। क्या ये सही है? क्या ये सही है? इंटरोगेटिव है, एकदम दिमाग में घंटी बजी के सबसे पहले verb रखो। इसमें verb क्या है? है, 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 इज। और फिर ये, क्या कोई लड़का है? नहीं। क्या कोई लड़की है? नहीं। जब पता ही ना हो लड़का ना लड़की, तो क्या लगा देते हैं? इट, इज इट। और फिर सही के लिए क्या लगा दोगे? इज इट करेक्ट या इज इट राइट। राइट भी वर्ड यूज कर सकते हो। समझ में आया? आगे बढ़ते हैं। हम ईमानदार हैं, कितना प्यारा सा सेंटेंस है, ये भी आप बनाओ। वो कहां था? अब ये क्या है? कहां था? ये कौन सा वाला है? अरे बताता हूं मेरे बच्चों, बताता हूं, धीरे धीरे तो हम सीढ़ी चढ़ेंगे ना। आओ बता देता हूं। अभी हमने क्या पढ़ा? अभी हमने मेरे प्यारे बच्चों पढ़ा, अभी हमने पढ़ा इंटरोगेटिव सेंटेंस के बारे में। हमने किसके बारे में पढ़ा? इंटरोगेटिव सेंटेंस के बारे में पढ़ा था, जिसका मतलब था ऐसे सेंटेंस जिनमें कोई सवाल पूछा जाता है, इज इट करेक्ट और नॉट, इतना आपको समझ में आ रहा है, जिसमें सवाल पूछा जाता है, इनके बारे में हमने पढ़ा था, है ना। अभी हमने सवाल कैसे देखे थे कि क्या वो बीमार है, क्या वाले थे शुरुआत में, क्या आ रहा था, क्या वो बीमार है, क्या वो अच्छा है, क्या ये सही है, क्या ये गलत है, इस तरह के हमने सवाल पूछे थे, जिसका जवाब या तो यस होना था या फिर नो होना था। इस तरह के हमने सेंटेंस पढ़े। मैं अपनी बात को दोबारा दोहराता हूं और मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि हमने अभी जो इंटरोगेटिव सेंटेंस देखे जिनमें कोई सवाल पूछा गया था, उसमें हमने इस तरह के सेंटेंस देखे थे ना कि जिनका जवाब अगर होता तो यस और नो में होता। क्या तुम अच्छे हो? जवाब होगा क्या? नहीं। क्या तुम बुरे हो? क्या जवाब होगा? हां। क्या तुम ईमानदार हो? जवाब होगा हां या नहीं, ऐसे ही तो जवाब हो सकता है। लेकिन हम कुछ ऐसे भी सवाल करते हैं जिनका जवाब यस और नो में नहीं दिया जा सकता, वहां आपको पूरी एक्सप्लेनेशन, पूरा जवाब देना ही पड़ेगा। जैसे कि मैं आपसे पूछूं आप कहां रहते हो, अब आप बताना पड़ेगा पूरा एड्रेस। यस और नो में जवाब तो नहीं दे सकते। तुम यहां क्यों आए हो, इस तरह के सेंटेंस, या फिर इसको आसान कर देते हैं, तुम यहां क्यों हो, तुम कैसे हो, ये क्या है। अब इन सवालों के जवाब में आप यस और नो का आंसर नहीं दे सकते और इनकी पूरी आपको डिटेल एक्सप्लेनेशन, पूरा डिटेल आंसर देना पड़ेगा। इस तरह के जो क्वेश्चन होते हैं उनको इंटरोगेटिव नहीं, उनको कहा जाता है डबल इंटरोगेटिव सेंटेंसेस। जी हां दोस्तों, मैं आपको मिलवाना चाहता हूं हमारे बहुत प्यारे एक सेंटेंस के टाइप से जिसे कहा जाता है डबल इंटरोगेटिव सेंटेंस। इसे डबल क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसमें डबल क्वेश्चन होता है कि यस और नो का ही जवाब मत दो, ये भी बताओ कि वो चीज थी क्या। अब ये सेंटेंस बनते कैसे, ये सेंटेंस बनते कैसे, उसका भी मैं आपको जवाब देता हूं मेरे प्यारे बच्चों। इन सेंटेंसेस को बनाने के लिए ना, ये सवाल पूछने के लिए हमें डब्ल्यू एच परिवार की मदद करनी पड़ती है, मदद लेनी पड़ती है। जैसे कि हैरी पॉटर मूवी के अंदर उसके फ्रेंड और जो फैमिली थी ना, हैरी पॉटर के फ्रेंड की, उसने कौन था वो, कौन था वो जो जो ब्लॉन्ड हेयर वाला लड़का था, उसकी फैमिली की पूरी मदद लेता है ना, वीजली, वीजली फैमिली है ना, फैमिली थी ना पूरी वीजली, उन्होंने उसकी हेल्प की थी। ऐसे ही डब्ल्यू एच फैमिली आपकी मदद करने के लिए आई है दोस्तों। ये आपकी मदद करती है W H family double interrogative sentence बनाने के लिए। लेकिन जब मदद करेंगे, ईमानदारी से बताओ, जब ये मदद करेंगे इनको आप कुछ दोगे कि नहीं? हाँ दोगे। इन्हें आप सबसे पहले आगे रख दोगे सेंटेंस के अंदर, इनको इज्जत देने के लिए कि आपने मदद की। अगर ये ना होते तो, तो हम इस तरह के सवाल पूछ ही नहीं सकते थे ना कि तुम कहां जा रहे हो, तुम यहां क्यों हो, तुम कैसे हो, ये वाले सवाल बन ही नहीं सकते थे। हम तो बस ये पूछ रहे थे क्या तुम ठीक हो, क्या तुम ठीक नहीं हो, बस ये कहते रह जाते, हमारे पास तो कुछ था ही नहीं। लेकिन ये डब्ल्यू एच फैमिली हमारी मदद करने के लिए आई। क्या इनको इनका हिस्सा दिया जाना चाहिए कि नहीं? कि जब हम सेंटेंस बनाएं, जब हम सेंटेंस बनाएं तो verb plus subject plus object के साथ साथ शुरू में इनको यहां हम जगह दे दें कि नहीं? क्या दे दें क्या नहीं डब्ल्यू एच फैमिली को जगह? क्या ये इसके हकदार है कि नहीं? क्या इन्होंने अपना रोल बहुत अच्छे से निभाया है कि नहीं? अगर दिल से आवाज आए, अगर आपका दिमाग आपका साथ दे और आप अपने होशो हवास में हो, तो मेरी बात में हाँ में हाँ मिला और कहो हाँ, इस डब्ल्यू एच फैमिली को शुरू में रख देना, रख देना। और रखना कैसे? जहां क्या पूछा जाए कि भाई ये क्या है, ये क्या है, कोई भी क्या में सवाल हो, यह क्या है, अब इसका जवाब हाँ या ना में नहीं हो सकता, जवाब देना पड़ेगा, तो उसके लिए तो व्हाट का इस्तेमाल होगा, ठीक है। जहां वेयर पूछा जाए, भाई कहां, कोई जगह पूछी जाती है, प्लेस पूछी जाए, कहां की आवाज निकलती है, तो वहां वेयर का इस्तेमाल होगा। इसमें सिंगुलर प्लूरल वाला कोई फड्डा ही नहीं है, कोई फंडा ही नहीं है, ठीक है। जहां पे क्यों की आवाज आए कि भाई तुम यहां क्यों हो, तुम यहां क्यों हो, वो वो क्यों है यहां पर, इस तरह के कोई भी सवाल बने। अभी मैं सिर्फ नाकाम वाले सेंटेंस की बात कर रहा हूं, तो उसके लिए वाई आ जाएगा। कब टाइमिंग पूछी जाए, है ना, तो व्हेन आएगा। पूछा जाए कौन है, कोई इंसान है, कौन है, उसका नाम क्या है, कौन है, तुम कौन हो, तुम कौन हो, इस तरह से हु आर यू, तो उसके लिए हु आ जाएगा। और हुम, किसको की आवाज निकले तो हुम आ जाएगा। अभी इनके इस्तेमाल कम होते हैं इसलिए मैंने नीचे लिखा है इनको। सबसे ज्यादा इस्तेमाल आपके यही होगा, व्हाट होगा, आ, आपका हु हो जाएगा, वेयर हो जाएगा, इस तरह के वाले ज्यादा इस्तेमाल होते हैं, इसलिए मैं आपको इनको ज्यादा पढ़ा रहा हूं। इसको सेपरेट क्लास में एक्सप्लेन करूंगा जब टाइप्स ऑफ प्रोनाउन पढ़ाऊंगा, प्रोनाउन पूरा पढ़ाऊंगा। लेकिन अभी आपके काम की चीजें मैंने आपको पढ़ा दी हैं। ऐसे ही अगर कैसे की आवाज निकले उसके लिए हाउ का इस्तेमाल होगा। हाउ मच कितना है उसके लिए हाउ मच और हाउ मैनी। अब हाउ मच कहां होगा, हाउ मैनी कहां होगा, डिटर्मिनर्स की बात है, इसे हम बाद में सोचेंगे, बाद में पढ़ेंगे। अभी ये हमारा कंसर्न नहीं है। अभी तो हमें डबल इंटरोगेटिव सेंटेंस बनाने हैं। क्या ये वाला स्ट्रक्चर मैंने गलत बना दिया? क्या इसकी जरूरत नहीं थी?
बिल्कुल जरूरत थी, ये बिल्कुल लॉजिकल है। क्या इसको रटने की जरूरत है? नहीं। क्या ये वहीं से नहीं निकल के आया सब्जेक्ट verb और ऑब्जेक्ट से? क्या यही कहानी नहीं चल रही अब भी? हाँ। क्या इसको रूल मानोगे? नहीं। क्या इसे रटोगे? नहीं। क्या हम English बना रहे हैं? हाँ। क्या मजा आ रहा है? हाँ। आओ चलो सेंटेंस बना के देखते हैं। आओ मेरे प्यारे बच्चों, वो कहां था, कहां के लिए English क्या दिमाग में आएगी? कहां, जगह बताने के लिए वेयर। सबसे पहले ईमानदारी से रख दूं कि नहीं? ईमानदारी होगी तो आप जरूर मुझसे कहोगे, आप भी मेरे बच्चे ईमानदार हो मेरी तरह, आप भी कहोगे सर वेयर लिख दो, वेयर। उसके बाद फिर, फिर तो काम ही आसान हो गया ना, फिर तो काम ही आसान हो गया। verb लगा दो, था के लिए क्या लगेगा? वेयर वॉज, और सब्जेक्ट क्या इसके अंदर? वो, कोई लड़का या लड़की, वेयर वॉज ही, लड़का था ना, था, तो फिर वेयर वॉज ही बन जाएगा। ठीक है, क्लियर हुआ कि नहीं? मजा आया कि नहीं? और सेंटेंस है ये रहा आपके सामने। वो कौन है, वो कौन है भाई, कौन? सवाल ये नहीं था कि हाँ या ना में जवाब देते थे, क्या वो है क्या नहीं, ऐसा नहीं पूछा था। उसने पूछा नाम बताओ, कौन है वो, कौन है तुम्हारा, कौन है वो, क्या रख-, क्या रिश्ता क्या है तुम्हारा Dear Sir से, बता देना एकदम, ठीक है। वो कौन है, कौन की English के लिए हु, और है की आवाज आई है ना, सिंगुलर है, और वो के लिए क्या लगा दोगे? हु इज ही या फिर शी भी आ सकता था, वो कौन है, ठीक है। तुम कहां थे, तुम कहां थे, यहां भी जगह पूछी गई, जगह के लिए क्या लगे जाएगा? वेयर, और थे की आवाज के लिए वेयर वर, क्योंकि तुम, इसको देखेंगे तुम, तुम के साथ क्या लगता है? वॉज लगता है कि वर, वर लगता है, वेयर वर, और फिर सब्जेक्ट आ जाएगा यू। क्या बहुत मुश्किल है, क्या बहुत मुश्किल है? क्या ये सेंटेंस आप ट्राई करोगे? मैं कुछ और ट्राई कराता हूं। आओ मेरे प्यारे बच्चों, अगर ना हल हो तो इंस्टाग्राम पे Dear Sir काशिफ की आईडी है, वहां मैं पर्सनली आपको रिप्लाई कर देता हूं। अपनी क्वेरीज कमेंट्स में लिख देना, टेलीग्राम पे पूछ लेना, जहां भी पॉसिबल होगा मैं आपको आंसर कर दूंगा अगर कहीं भी फंसो, लेकिन हिम्मत नहीं हारनी। संडे कैसा था, बहुत प्यारा सेंटेंस है। कैसा, कैसा के लिए English क्या हो जाएगा? हाउ, और verb क्या थी? था, हाउ वॉज, और क्या आ जाएगा? संडे। बिल्कुल करेक्ट है कि नहीं? क्या इस तरह के सेंटेंस आप बना पा रहे हो? इसे लिखकर मत बनाओ, अपने माइंड में बनाने शुरू कर दो। अब अपने माइंड में जो भी सेंटेंस बना सक चाहो ना आप, जिसमें काम नहीं हो रहा, नाकाम वाले, वो अब आप बना सकते हो। मैं उदास क्यों हूं, बना के दिखाओ। तुम्हारे पास वक्त नहीं था, ये बहुत प्यारा है। तुम्हारे पास, किसके पास? तुम्हारे पास। तुम्हारा की English देखकर क्या मैं योर लिख दूं? नहीं नहीं सर, इसमें कोई पॉजिटिव केस नहीं है, ये तो यू वाला है, ये तो आपने पढ़ाया था, हमें फोर्थ क्लास में पढ़ाया था। यू, तुम्हारे पास वक्त नहीं है तो क्या बन जाएगा? You do not have time. क्या गलत है? बिल्कुल सही सेंटेंस बना दिया सर आपने, मजा आ गया। उसके पास सब कुछ था पर अब उसके पास कुछ नहीं है। देखो इतना बड़ा सेंटेंस, इतना बड़ा सेंटेंस, डर डर गए, घबरा गए, लेकिन देखना जरा इसको तोड़ो, इसको तोड़ के देखो। उसके पास सब कुछ था, पहले इतने की बनाओ, इस तरह के सेंटेंस में तोड़ लो सेंटेंस को। उसके पास, किसके पास? कोई लड़का होगा, कोई लड़की होगी, हम मान रहे हैं कि लड़का होगा। ही सब कुछ था, पुरानी बात थी, अब नहीं है, यानी हैव तो नहीं आएगा, हैड आएगा। ही हैड सब कुछ, ही हैड ऑल या फिर एवरीथिंग, ही हैड ऑल। और पर, पर की English क्या होती है मैं आपको बता देता हूं, बट होती है। <clears throat> बट नाउ उसके पास कुछ नहीं है, ही हैज नथिंग। अब क्या है, उसके पास कुछ नहीं है, ही और ही के साथ क्या लगेगा, अब की बात हो रही है ना, हैज नथिंग। क्या ये सेंटेंस गलत है? क्या ये मुश्किल था? क्या वाकई में मुश्किल था? क्या आसान लग रहा है कि नहीं? He had all but now he has nothing, या he has everything but now he has nothing. क्या आसान था? मजा आया? बिल्कुल। कुछ और बड़े बड़े सेंटेंस है आपके लिए। मैं वहां नहीं था पर तुम वहां थे और बच्चे खुश थे। तीन तरह के सेंटेंस है, बना के दिखाओ, बना के दिखाओ, आप बना सकते हो, मुझे भरोसा है। वो अब कैसी है, वो कामयाब है पर खुश नहीं है, ये सेंटेंस भी मैं आपके लिए छोड़ के जाता हूं। मुझे उम्मीद है कि आप इस काबिल हो चुके हो, आप इसकी प्रैक्टिस कर सकते हो। कितने सेंटेंस करा दिए मैंने? 20 सेंटेंस तो मैंने आपसे प्रैक्टिस कराए, हमने मिलके किए हैं। यानी अब कोई डाउट आपके माइंड में हेल्पिंग verb वाले सेंटेंसेस में नहीं रहा होगा, बहुत कम होते हैं। मैंने जैसा कि आपसे कहा कि 25 टू 30% ही English में बोलने इस्तेमाल होते हैं, इनका ज्यादा यूज नहीं होता, लेकिन होता है यूज। तो आपको ये बनाने तो आ गए हैं। अब बात करते हैं जो हमारे 70% English जिस पे पूरी बेस्ड है, यानी जिनमें काम होता है, काम वाले सेंटेंस। आओ दोस्तों उन्हें देखते हैं। दोस्तों हमने नाकाम वाले सेंटेंसेस को तो अच्छे से समझ लिया कि जिनमें कोई काम नहीं हो रहा होता था, बस इतना होता था कि ये चीज है या नहीं है, या पास है कि पास नहीं थी, है ना, इतना तो अच्छे से समझ लिया। अब जितनी भी आप प्रैक्टिस कर सकते हो उतनी आपके ऊपर है। आप इसके 100 सेंटेंसेस बनाओ, 200 सेंटेंसेस बनाओ, 300 सेंटेंसेस बनाओ, सिर्फ लिख लिख के नहीं बनाना है कि लिख लिख के बना लो, अपने माइंड में बनाना स्टार्ट करो ताकि आपको रूल्स को रटना ना पड़े, बार बार खोल के देखना ना पड़े। एक बार माइंड में फिट हो गया ना प्रैक्टिस कर करके, फिर देखना आपकी स्पोकन भी अच्छी हो जाएगी और ग्रामर तो आपकी अच्छी हो ही रही है, और आपके एग्जाम में भी आपको हेल्प मिलेगी। और चाहे स्कूल स्टूडेंट हो, फिर कंपेटिटिव के हो, किसी भी लेवल के आप स्टूडेंट हो, आपको इससे फायदा ही होगा। ठीक है, तो अब ये काम अब आपका होमवर्क है। अब हम देखने वाले थे जिनमें काम हो रहा होता है, ऐसी verb, ऐसी verb, ऐसे सेंटेंसेस जिनमें जो verb है ना वो ये दिखा रही है कि कोई ना कोई काम हो रहा है। काम कैसा हमने पढ़ा भी, बार बार मैंने आपको बताया है। अब तो सर हम थक चुके हैं आपके मुंह से सुन सुन के भी, ये काम वाले सेंटेंस जिसमें खाने का, पीने का, हंसने का, बोलने का, आने का, जाने का, देने का, लेने का, इन सब का जो काम हो रहा होता है। जैसे कि आपके सामने मैंने कुछ verb लिखी है, ऐसी action verb, जैसे प्ले मतलब क्या होता है, खेलना एक काम होता है। सी मतलब होता है देखने का काम होता है। कुक, ये English है, ये English है। English, कुक का मतलब क्या होता है, पकाना। गो का मतलब जाना, कम का मतलब आना। तो ये जो verbs है ना काम वाली, ये जो verbs है ना काम वाली, इनकी मैं आपको पूरी पीडीएफ थमा दूंगा, आपको टेलीग्राम ग्रुप पे दे दूंगा, इनको याद कर लेना। ये वर्ड्स आपको याद करने शुरू करने हैं, ये वोकैबुलरी है, ये जो verbs है ना आपको याद करने, तब English बना पाओगे। बार बार आपको देखने की, खोल के गूगल करने की जरूरत नहीं पड़ेगी फिर, ठीक है। इनको आपको याद करना है। क्या करना है, ये जो verbs हैं, जितने भी काम होते हैं हिंदी में आप जो सोचते हो या अपनी जो आपकी मादरी भाषा है, मदर टंग है, उसमें जो आप सोचते हो उन वर्ड्स की English क्या होती है आपको पता होनी चाहिए। कि खेलने को प्ले बोलते हैं, कुक को पकाने को कुक बोलते हैं, देखने को सी बोलते हैं, आपको पता होना चाहिए। जितनी आपको ये याद होंगी ना उतनी ही अच्छी English आप कर पाओगे अपनी। तो ये काम आपका है, मैं आपको पीडीएफ दे दूंगा, ठीक है। चलो अभी ना जरा एक एक्सपेरिमेंट करके देखते हैं। भाई English बनाने के लिए क्या रखना होता है? सब्जेक्ट रखना होता है, verb रखनी होती है, ऑब्जेक्ट रखना होता है। ये हमने अभी बना के भी दिखा, इसी में हमने नेगेटिव सेंटेंस भी बना लिए नॉट लगा के, और इंटरोगेटिव भी बना लिए verb को आगे रख के। लेकिन अगर मुझे कोई काम वाला अगर सेंटेंस बनाना हो जिसमें कोई काम हो रहा हो, तो क्या मैं उसको बना सकता हूं? हाँ हाँ बना सकता हूं भाई। ये रहा हमारे सब्जेक्ट, कोई सा भी उठा सकते हैं, ये ऑप्शन है हमारे पास सब्जेक्ट के, ज्यादातर हम ऐसे ही बोलते हैं। I we you they he she it में से कोई सा उठा लेते हैं। मैं मैं लिख लेता हूं आई, आई आई ले लेता हूं, सब्जेक्ट लिख लेता हूं आई। क्या ले लेता हूं सब्जेक्ट? मैं आई ले लेता हूं अपना सब्जेक्ट। चलो आओ देखो देखो मजेदार इस ऐसा कॉन्सेप्ट क्लियर होगा ना कि आप अपने पोता पड़पोतों को सिखाओगे ये वाली बात। चलो भाई देखते हैं, मैंने क्या ले लिया, सब्जेक्ट ले लिया आई। कोई सेंटेंस बनाना चाहता हूं मैं, आई। verb ले लूं, कौन सी verb ले लूं, इनमें से कोई सी भी छांट लो, आपके ऊपर चॉइस है, आप जो कहोगे वो करूंगा मैं तो। कौन सी कह रहे हो? आ, आ, प्ले सर गो ले लो। चलो गो ले लेता हूं और आसान कर देता हूं। चलो गो ले लेता हूं, आपके कहने से गो ले लेता हूं। चलो भाई मैंने गो ले लिया, आई गो। और आगे दिल्ली पहुंचा दूं, Mumbai, Delhi, I go to Delhi, I go to Delhi, ये मैंने पहुंचा दिया। अब टू क्यों लगा वो मुझसे बाद में प्रेपोजिशन की बात करेंगे तब की बात है, अभी हम सेंटेंस बना रहे हैं, ठीक है, अभी उसमें मत पढ़ना। चलो आई गो टू दिल्ली, इसकी हिंदी क्या निकल रही है, इसका मतलब क्या निकल रहा है वो बताओ, रटना नहीं है बस समझना है। आई गो टू दिल्ली, तो इसका मतलब ये निकल रहा है मैं दिल्ली जाता हूं। क्या लिख लूं इसकी हिंदी, क्या लिख लूं मैं, मैं आ, दिल्ली आ, जाता हूं, ये बना लूं इसकी English. हाँ आ, लेकिन एक गौर करने वाली बात यह है, गो की हिंदी क्या होती है? गो की हिंदी तो यहां पे मैंने क्या लिखा है, गो का मतलब जाना, तो इसकी English क्या बननी चाहिए, इसकी हिंदी क्या बननी चाहिए कि मैं दिल्ली जाना हूं, ये बननी चाहिए। लेकिन मैंने तुक्का मारा, मैंने बोल दिया इसका मतलब निकल रहा है मैं दिल्ली जाता हूं, ठीक है, ऐसा है, हाँ बिल्कुल ऐसा है। अच्छा अगर मैं कहना चाहता हूं कि मैं दिल्ली गया था, अब क्या करोगे? सब्जेक्ट रख दूं? हाँ मैं। verb रख दूं? हाँ हाँ रख दो सर, सॉरी सॉरी सब्जेक्ट तो आई लिखो ना सर, आई, हाँ आ, सर दूसरे कलर से लिखो ना सर, दूसरे कलर से लिखो ना, ज्यादा समझ में आएगा ना सर, व्हाइट कलर से लिख दो ना। हाँ इसकी क्या लिखूं? आई। और मैं दिल्ली गया था, गया मतलब जाना ही तो था ना, इसकी भी हिंदी क्या English क्या बनाऊंगा? गो। और टू कहाँ गया था? दिल्ली, बदलेगा थोड़ी, ये दिल्ली हो गया, क्योंकि गया था कि ना कोई अंग्रेजी नहीं होती, ये मैं आपको बता रहा हूं। गया था कि कोई अपनी English नहीं होती, उसके लिए वर्ड गो ही पकड़ोगे आप। गो ही मतलब होता है जाना, गया, जो भी कहना चाहते हो आप। अच्छा अच्छा, अगर मैं कहना चाहता हूं कि मैं दिल्ली जाऊंगा, आप क्या English बनाओगे? मैं दिल्ली जाऊंगा, तो जाऊंगा की भी कोई English नहीं होती, जाऊंगा भी जाने से ही रिलेटेड है, गो ही लगाना पड़ेगा, तो उसकी भी English क्या बनेगी? आई गो टू दिल्ली।
अब जरा मजे की बात मुझे ये बताओ, आप मुझे एक बात बताओ, ये तीनों सेंटेंसेस तो सेम ही हो गए, ये तीनों सेंटेंसेस तो सेम ही हो गए। अगर मैं आपसे कहना चाहता हूं कि भाई मैं दिल्ली गया था तो भी मैं आई गो टू दिल्ली ही बना पा रहा हूं, क्योंकि फिर जाने की English तो मुझे गो पता है, गया की कोई English मुझे नहीं पता, पूरी English में है ही नहीं कोई ऐसा वर्ड जिसका मतलब निकल जाए गया। जाऊंगा कि कोई English है ही नहीं इस पूरी दुनिया में, ढूंढ लो जितनी डिक्शनरी तुम्हें लुगत खंगालनी है, उसके लिए गो ही लगेगा। तो इसकी समस्या का समाधान कैसे निकले, कैसे मैं अपने मन की भावना को बता पाऊं कि मैं कहना क्या चाहता हूं। यहां पे दिक्कत पता है किस चीज की आ रही है? दिक्कत आ रही है वक्त की, टाइम की, जो हमने अभी देखा था इस एम आर में भी कि हमने वहां तो कर लिया था जुगाड़, वहां तो हमने जुगाड़ निकाल लिया था। अगर प्रेजेंट की बात थी हमने इज, एम और आर का इस्तेमाल कर लिया था, और पास्ट में हमने वॉज वर कर लिया था, याद आया, वहां तो हमने जुगाड़ निकाल लिया था। लेकिन यहां कोई हमारे पास जुगाड़ नहीं है, अभी तक नहीं था। फिर हमने पता क्या करा, हमें इतना समझ में आया कि यहां प्रॉब्लम किस चीज की आई दोस्तों। क्या मेरे साथ आप ये बात पूरे पूरे जोश के साथ कह सकते हो कि यहां पे टाइम का प्रॉब्लम है? किसका प्रॉब्लम है? टाइम का। कि ये जो सेंटेंसेस हैं वो अलग अलग टाइम के सेंटेंस हैं। कहीं तो आज की बात हो रही है कि भाई मैं दिल्ली जाता हूं, कहीं बीते हुए कल की बात हो कि मैं दिल्ली गया था, कहीं आने वाले कल की बात हो रही है कि मैं दिल्ली जाऊंगा। तो यहां टाइम का प्रॉब्लम था, अलग अलग टाइम थे, तीन तरह के टाइम थे जिन्हें मैं दिखाना चाहता हूं, लेकिन मेरे पास उसका भी कोई सॉल्यूशन नहीं है। मैंने कहा कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, हम आ गए हैं, आपके लिए सॉल्यूशन लाते हैं। मैंने कुछ ऐसी पहचाने दी, मैंने क्या करा, कुछ ऐसी पहचाने बना दी जिससे ये प्रॉब्लम दूर की जा सके। पहले तो मैंने इनकी प्रॉब्लम का, प्रॉब्लम को पहचाना कि प्रॉब्लम हो क्यों रही है, किसकी वजह से हो रही है, टाइम की वजह से। इसके लिए मैंने क्या करा, टाइम को पकड़ा सबसे पहले कि प्रॉब्लम कौन है, ये टाइम, ये टाइम समस्या है ना, टाइम समस्या है। टाइम में भी समस्या क्यों आ रही है? तीन तरह का टाइम है। कितने तरह का? एक तो बीता हुआ कल है, जिसे मैंने कहा कि पास्ट की वजह से प्रॉब्लम हो रही है, कि पास्ट में कोई काम हुआ था, बीते हुए कल में कोई काम हुआ था, उन बातों को कहना पड़ रहा है, उसका प्रॉब्लम है। एक प्रॉब्लम आई प्रेजेंट, कि आज में जो काम हो रहे थे, आज के काम को कहने में प्रॉब्लम आ रही है, पहचान नहीं कर पा रहा मैं कि आज में हुआ था कि बीते हुए कल में। एक और टाइम का प्रॉब्लम था, वो था फ्यूचर। मैंने क्या कहा उसको, फ्यूचर, कि आने वाले कल में जो मैं बातें कहना चाहता हूं कि ये काम मैं करूंगा, वहां मैं जाऊंगा, उस तरह के कामों को बताने के लिए कि मैं सोचूंगा, मैं पढ़ूंगा, मैं बोलूंगा, अगर मुझे ऐसी बातें कहनी हो उसमें ये फ्यूचर मुझे दिक्कत कर रहा है, अगर फ्यूचर में कोई बात मुझे कहनी है, तो ये तीन तरह के टाइम मुझे प्रॉब्लम दे रहे हैं। अगर मैं इनकी पहचाने बनानी शुरू कर दूं तो कोई दिक्कत ही नहीं है। ये प्रेजेंट वाला तो अच्छा था, ये वाला तो अच्छा था, इस पास्ट और फ्यूचर ने मेरी समस्या बढ़ा दी। प्रेजेंट में तो मैं क्या कर रहा था भाई, सब्जेक्ट रखता, verb रखता और ऑब्जेक्ट रख देता।
ये कर रहा था, बात चल रही थी। असली तो इन्होंने और इन्होंने प्रॉब्लम दे दी ना हमें। तो अब हमने क्या करा, हमने कहा कोई बात नहीं, हम ना कुछ इसमें पहचाने लगा देते हैं। क्या बात हो गई, हमने क्या कहा, हमने कहा हम इसमें कोई पहचाने दे देते हैं, बात ही खत्म है। पहचान के लिए भी हमने क्या करा, हमने सहारा लिया किसका, दोबारा से वो जो हेल्पिंग verb अभी हम पढ़ के आए ना, वही वही जो अभी हम पढ़ के आए ना, वही वही वही, हाँ वही। उन्होंने कहा कि हम तुम्हारे यहां भी काम आ जाएंगे भाई, तुमने पुकारा और हम चले आए। ये जो हेल्पिंग verb है ना, इन्होंने कहा हम आपके साथ हैं, आप हम, हम, हम आपकी मदद करने के लिए रेडी हैं, अगर आपको कहीं हमारी जरूरत पड़े तो बता देना, आपको हमारी जरूरत पड़े तो बता देना। तो हमने कहा आ जाओ ना हमारे पास, आ जाओ ना आप, आप आ जाओ और हमें पहचान लगवा दो। जैसे आपने यहां इज़ एम आर से हमें प्रेजेंट की पहचान दे दी, वॉज वर से आपने हमें पास्ट का पैदा होने का बता दिया, इसी तरह से हमें वहां भी मदद कर दो आप, आपके हम हमेशा शुक्रगुजार रहेंगे। उन्होंने कहा कोई नहीं राजन, कोई नहीं राजन, अगर तुमने हमसे कहा है हम आपकी, हम आपकी सेवा में, आ, हमेशा शामिल हैं, हम, हम आपकी सेवा में प्रकट हो जाते हैं। तो हमने क्या करा, हमने कुछ पहचाने दी। हमने किसका सहारा लिया, हमने हेल्पिंग verb की मदद ले ली। किसकी मदद ली, हेल्पिंग verb की। दोस्तों हमने कुछ जो सेंटेंसेस थे ना, हमने क्या करा, जो सेंटेंसेस थे उनमें हेल्पिंग verb का सहारा लिया। जैसे प्रेजेंट में हमने हेल्पिंग verb कौन सी लगानी शुरू कर दी, डू या डज। क्या लगानी शुरू करी, डू या डज और इज एम आर, क्योंकि थे ही प्रेजेंट के, है ना, प्रेजेंट के ही तो थे ये, और हैज हैव, ये सब प्रेजेंट के ही थे ना। इनका हमने सिर्फ पहचान बनाने के लिए। पास्ट में हमने कौन सी लगाई होगी, सोचो पास्ट में कौन सी हेल्पिंग verb यूज करने लगे होंगे हम, कौन सी यूज करने लगे होंगे, आ, आ, इसमें डिड हो गया होगा और क्या वॉज वर इस्तेमाल करना शुरू कर दिया, क्योंकि ये थे ही पास्ट के, और हैज हैव की जगह हैड इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। क्या कोई दिक्कत आई? नहीं। ऐसे फ्यूचर वाले ने कहा भाई मेरा भी तो कुछ कर दो, तो एक विल और शैल और आ गए, उन्होंने कहा हम आपका ध्यान रख लेंगे, आप टेंशन ना लो जी, हम विल शैल आपका ध्यान रख लेंगे। समस्या समाधान मिल चुका था, समस्या खत्म हो गई थी, अब हमें कोई दिक्कत नहीं थी। लेकिन अभी भी हमें एक छोटी सी दिक्कत आई बच्चों, हमें एक छोटी सी दिक्कत आई। वो दिक्कत मैं आपको बताता हूं क्या थी। अभी इतना मोटा मोटा समझ में आया आपको कि सेंटेंस तो हम बना ले रहे थे, सेंटेंस अब हम बना देते, सब्जेक्ट रखते, कोई भी verb रखते, वो जो प्ले थी, कुक थी, गो थी, सी थी, कोई से ही बना देते सेंटेंस, क्या दिक्कत हो रही थी। लेकिन वहां दिक्कत हमें किस चीज की आई, टाइम नहीं समझ में आ रहा था। क्या आपने कोई English में सेंटेंस बोला आई प्ले फुटबॉल, तो इसमें आप कहना क्या चाह रहे हो समझ ही नहीं आ रहा था कौन से टाइम की बात हो रही है। तो वहां पे तो हमें हेल्पिंग verb ने हेल्प कर दी, आ गए और कह रहे भाई अगर पास्ट हो तो भाई ये वाले लग जाएंगे, प्रेजेंट हो तो ये वाले लग जाएंगे, फ्यूचर में भाई हम आ जाएंगे, विल शैल आके खड़े हो गए, कह रहे हमें लगा लेना अपने साथ, सब्जेक्ट के साथ रख देना, हम आपका ख्याल रख लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, हम पे हमारे से आपकी पहचान हो जाया करेगी। समस्या सॉल्व हो चुकी है। लेकिन अभी एक और समस्या निकल के आई, अभी एक और समस्या निकल के आई मेरे प्यारे दोस्तों। समस्या ये थी, इस बार मैं सेंटेंस मान लो ले लेता हूं प्ले, मैं क्या ले लेता हूं प्ले। अगर मैंने सेंटेंस बोला कि मैं मैं क्रिकेट मैं क्रिकेट खेलता हूं, मैं क्रिकेट खेलता हूं, इसकी English में क्या बना लूंगा? मैं खुश हो गया था कि अब तो मेरी मदद करने के लिए do does और is am are और हैज have आ गए, तो मैं इसकी English क्या बना लेता, आई प्ले क्रिकेट। मैंने बना ली, मैंने बना लिया sentence I play cricket. Subject रखा, verb रखी, ऑब्जेक्ट रख लिया, ठीक है। लेकिन अगर मैं कहना चाहता हूं मैं क्रिकेट खेल रहा हूं, मैं क्रिकेट खेल रहा हूं, मैं क्रिकेट खेल रहा हूं, अभी अभी खेल रहा हूं, टाइम तो अभी का ही है लेकिन अभी ये काम चल रहा है। ऐसे ही मैंने कहा मैं क्रिकेट, मैं क्रिकेट खेल चुका हूं, अगर मैं ऐसा कहना चाहूं, अच्छा मैंने आधी हिंदी आधी English कर दी, ओ my God <laughs> कोई बात नहीं, नी, नीचे वाला देख लेना, अभी फ्लो नहीं तोड़ते। मैं क्रिकेट खेल चुका हूं, अगर मैंने ऐसा कहा, समझ में आ रहा है आप लोगों को? मैं क्रिकेट खेल चुका हूं, अगर मैंने ऐसा कहा, या मैंने कहा मैं सुबह से क्रिकेट खेल रहा हूं, मैं सुबह से क्रिकेट खेल रहा हूं, मैं सुबह से क्रिकेट खेल रहा हूं। अब ध्यान करने वाली बात यह है कि ये सारे सेंटेंस ही ना, अरे ये वाला भी हिंदी में हो गया, कोई बात नहीं, आप मेरी आवाज तो सुन ही रहे हो ना, ठीक है। अगर मैं कहना चाह रहा हूं कि मैं क्रिकेट खेलता हूं, उसकी English बनी आई प्ले क्रिकेट। मैं क्रिकेट खेल रहा हूं, अब रहा की कोई English नहीं होती है, पहले बता देता हूं, उसके लिए भी आपको सेंटेंस क्या बनाना पड़ेगा, आई प्ले क्रिकेट, यही बनाना पड़ेगा। अगर मैंने कहा कि मैं क्रिकेट खेल चुका हूं, अब चुका की कोई English नहीं होती है, ये तो हिंदी है ना, चुका चुका कोई वर्ड थोड़ी होता है, तो उसके लिए भी आपको आई प्ले क्रिकेट बोलना पड़ जाएगा। मैं सुबह से क्रिकेट खेल रहा हूं, उसके लिए भी आपके पास कोई वर्ड नहीं है। अब यहां क्या टाइम का प्रॉब्लम है, क्या यहां पे टाइम मेरा प्रॉब्लम है, टाइम का इश्यू है? नहीं, टाइम तो ये सारा कौन सा है, प्रेजेंट में बातें हो रही हैं, टाइम तो ये प्रेजेंट का ही है ना, प्रेजेंट में बात हो रही है, कोई दिक्कत नहीं है, प्रेजेंट ही है। प्रेजेंट में भी क्या दिक्कत आ रही है, ये दिक्कत पता है किस चीज की आ रही है, मैं बताऊं आपको, ये दिक्कत आ रही है वर्क की, वर्क डन की, कि कितना काम हुआ है, कि वो जो खेलने का, वो जो देखने का, वो जो जाने का काम है, क्या वो अभी चल रहा है, क्या वो पूरा हो चुका है, क्या अभी वो पता ही नहीं कितना हुआ है, क्या वो सुबह से हो रहा है, उस काम पे फोकस करना पड़ रहा है हमें, इस वजह से समस्या आई। मैं क्रिकेट खेलता हूं, पता ही नहीं कि खेल चुका है कि खेल रहा है, नॉर्मल आदत बता रहा है। मैं क्रिकेट खेल रहा हूं यानी अभी भी क्रिकेट खेला जा रहा है, धे दूं धा, प्रेजेंट में टाइम सेम है, कोई दिक्कत नहीं है। मैं क्रिकेट खेल चुका हूं, अब पैड वैड हटाया, खत्म कर लिया, पैकअप हो गया, भाग गए, अब खत्म हो गया। सुबह से क्रिकेट खेल रहा हूं, ये टाइमिंग बता दी कब से खेल रहा है। तो इस तरह से हमें प्रॉब्लम आया वर्क का। किसका प्रॉब्लम आया? वर्क का प्रॉब्लम आया। उसके लिए हमने क्या करा, उसके लिए भी हमने छोटी मोटी पहचाने बनानी शुरू करी दोस्तों। हमने क्या करा, हमने क्या करा मेरे प्यारे बच्चों, हमने ना, हमने इस समस्या का समाधान भी निकाला और हमने करा ये कि जो verb होती थी ना, ये जो verb होती हैं, ये जो हम पढ़ते हुए आए verb, ये जो verb हम पढ़ रहे थे, ये वाली प्ले, गो, कुक, इन सब में हमने कुछ ना कुछ छोटे छोटे चेंजेस करने शुरू करे। हमने क्या चेंजेस शुरू करे, हमने क्या चेंजेस शुरू करे, हमने ये चेंजेस शुरू करे कि ये जो verb होती थी ना, verb, उनकी ना फॉर्म्स बना दी। First form, सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म, हमने उनकी फॉर्म बनाई। फॉर्म कैसे बनाई कि प्ले मतलब तो हमने कहा कि नॉर्मल है, प्ले मतलब खेलना, ये मेरी फर्स्ट फॉर्म हो गई प्ले, लेकिन इसके साथ हम ना ईडी लगा देंगे और इसको सेकंड फॉर्म कह देंगे और थर्ड फॉर्म भी इसकी प्लेड हो जाएगी। इस तरह से तीन फॉर्म बनेगी। सी मतलब होता है देखना, तो फर्स्ट फॉर्म तो सी रहेगी, सेकंड फॉर्म इसकी हमने बनाई सॉ और थर्ड फॉर्म बना दी सीन। इसी तरह से गो मतलब होता है जाना, फर्स्ट फॉर्म गो रहेगी, सेकंड फॉर्म हो जाएगी इसकी वेंट और थर्ड फॉर्म हमने इसकी बनाई गॉन। ये फॉर्म्स क्यों बनाई? क्या आफत आ गई थी? आफत नहीं आई थी, दिक्कत आई थी। दिक्कत ये आई थी कि हमें समझ ही नहीं आ रहा था कि काम कितना हुआ है। वो काम कितना हुआ है अब हमें पता चलने लगा था कि अगर थर्ड फॉर्म है तो समझ लो कि काम कंप्लीट हो गया। क्या कहा मैंने कि अगर थर्ड फॉर्म है तो ये मान लेना कि काम फिनिश है, क्योंकि थर्ड फॉर्म का मतलब ही होता है वो काम पूरा हो चुका। लास्ट सीन व्हाट्सएप में होता है कि नहीं, उसका मतलब लास्ट देखा हुआ कि देख लिया था, पूरा हो गया था। लेकिन फर्स्ट फॉर्म का मतलब कभी भी पूरा नहीं होता, इसका पता ही नहीं चल पाता कि चल रहा है कि नहीं। ऐसे ही हमने आईएनजी की भी मदद लेनी शुरू करी, verb के साथ हमने आईएनजी भी लगाया। हमने क्या करा फिर, जब हमें टाइम का प्रॉब्लम खत्म हो गया, हमें वर्क का प्रॉब्लम शुरू हुआ, तो हमने जो verb थी ना, जो मेन verb थी, जिसे हमने कहा action verb, अब हमें क्या चीज समझ में आई, एक तो हमने helping verb पढ़ी थी और अब हम क्या पढ़ रहे हैं, ये action verb जो मेन कही जाती है, इसको मेन verb भी कहा जाता है, उसके अंदर हमने छोटे छोटे चेंजेस करने शुरू किए। कभी तो इसमें आईएनजी लगाया, कहीं पर हमने इसमें थर्ड फॉर्म का इस्तेमाल किया, कहीं हमने इसमें सेकंड फॉर्म का इस्तेमाल किया, helping verb का इस्तेमाल करते हुए भी। तो क्या मैं कह सकता हूं मेरे प्यारे बच्चों, क्या मैं कह सकता हूं कि जो हमने जो sentences बनाए उसमें हमने जो subject plus verb plus object थी ये तो रखा ही, लेकिन साथ में हमने ये जो verb थी जिसे हमने कहा मेन verb का हमने नाम दिया, इसमें हमने चेंजेस करे, इसकी फॉर्म बदली है ना, इसके साथ आईएनजी लगाया और साथ में हमने helping verb की भी मदद ले ली। अब मेरा पूरा सेंटेंस सब्जेक्ट के साथ इन चीजों से मिलकर बनेगा। और बच्चों आपको जानकर बेइंतहा खुशी होगी कि यही यही सारे रूल्स हमारे क्या कहलाए, रूल्स ऑफ tenses, जिसे हमने टेंस के रूल का नाम दिया और जिसको रटवाया जाता है, उसको हमें रटवा रटवा के पागल बनाया जाता है, जबकि इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है। क्या ये चीजें लॉजिकल है कि नहीं? बिल्कुल है कि नहीं? क्या टाइम के बेस पे हम इसे तीन कैटेगरी में डिवाइड कर दें, पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर? क्या काम के बेस पे कि काम कितना हुआ है, अब क्या मैं उसके बेसिस पे इसको डिवाइड करने पे आ जाऊं? हाँ सर करके दिखाओ ना, करके दिखाओ ना भाई। जिसमें पता ही नहीं चल पा रहा कि काम कितना हुआ है उसे कहा मैंने इनडेफिनिट, कि वो डेफिनेट ही नहीं है, है ना। और जिसमें अभी भी काम चल रहा है उसे मैंने कहा कंटिन्यू है भाई वो, तो उसे मैंने क्या कहा, कंटिन्यूअस। और जो पूरा हो चुका है कि मैंने काम कर लिया था, मैंने मैच देख लिया था, मैं वहां चला गया था, उसको मैंने कहा परफेक्ट। भाई परफेक्ट है, इसमें कोई कमी नहीं बची। और एक और था जिसे मैंने कहा परफेक्ट कंटिन्यूअस, जिसमें हमें टाइमिंग भी दी गई होती है कि काम तो चल रहा है, यह भी पता है कि कब से चल रहा है, इतना बढ़िया कंटिन्यूअस है वो, ठीक है। क्या ये चार सिर्फ इसी के होने चाहिए?
क्या दूसरे वक्त में भी तो काम इसी तरह से हो रहा होगा? पास्ट में भी तो ऐसा ही चल रहा होगा, है कि नहीं? लॉजिकल है कि नहीं? पास्ट में भी तो काम चल रहा था, पूरा हो चुका था, सुबह से हो रहा था, ये भी तो होगा ना। तो उसके भी क्या ये बन जाएंगे? क्या ये बन जाएंगे? हाँ बन जाएंगे। क्या इसके भी ये चार बन जाएंगे? हाँ बन जाएंगे, हाँ बन जाएंगे। क्या ये रटने की जरूरत है कि सोलह होते हैं, बत्तीस होते हैं? क्या tenses कोई हवा है? नहीं दोस्तों। और मैं बहुत बहुत मुबारकबाद देना चाहता हूं आप लोगों को कि आपने आज पूरे verb को खोल डाला है, फोड़ डाला है, पूरा समझ लिया कि हेल्पिंग verb वाले सेंटेंस कैसे बनते हैं और ये जो tenses, जो tenses के रूल्स हैं वो कैसे बने हैं, ये बने कैसे, ये आपने आज सीखा है। अप्लाई करना, वो अब अभी अप्लाई करना भी सीखते हैं, उसमें कौन सा बहुत बड़ी बात हो जाएगी, उसमें क्या रटने की जरूरत है? नहीं, आपने खुद देखा कि हेल्पिंग verb कैसे टेंस में इस्तेमाल होती हुई आई। दोस्तों समझ में आया हेल्पिंग verb को हेल्पिंग क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये मदद करती है। अगर ये ना होती ना तो आपको पता ही नहीं चल पाता कि फ्यूचर का कौन सा सेंटेंस है, प्रेजेंट का कौन सा और पास्ट का कौन सा है। और ये जो, ये जो, ये जो हमने वो लगाए थे मेन verb की, जो first form second third form पढ़ते हैं हम, क्यों पढ़ते हैं, आज समझ में आया? समझ में आ गया है। दोस्तों मुझे बहुत खुशी हो रही है, मैं आपके लिए बहुत खुश हूं। मैंने अपनी जी जान से आपको इस टॉपिक को कंप्लीट कराने की कोशिश की है, अच्छे समझाने की कोशिश की है। अब बात आती है tenses की इन सब रूल्स को अप्लाई करने की और समझने की। मैंने आपके लिए पता है क्या किया हुआ है, मैंने आपके लिए, मैंने आपके लिए ना एक कंप्लीट वीडियो बनाई हुई है tenses की, जो आपको जान के बड़ी खुशी होगी। पूरे यूट्यूब के इतिहास की most watched, most watched teaching video है वो, मोस्ट वॉच्ड टीचिंग वीडियो। इतने ज्यादा व्यूज आज तक किसी वीडियो पर नहीं आए और वो आपके प्यार से ही है। कई लाख कमेंट उसमें ऐसे मैंने पढ़े हैं, लाखों कमेंट हैं जिसमें लिखा हुआ है कि आपकी वीडियो देख के मैंने जिंदगी में पहली बार टेंस सीखे। वो वीडियो टू आवर्स का है, दो घंटे का। मैं नहीं चाहता कि मैं आपका अननेसेसरी टाइम लूं, क्योंकि ऑलरेडी वहां मैंने tenses को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करके एक एक टेंस को समझाया है। आप यहां से मेरे से आधे टेंस तो सीख के चले गए हो, मैंने आधी बातें तो बता दी हैं, बस कुछ अप्लाई करने वाली चीजें बची है मात्र। अगर आप वो वीडियो देख लोगे मुझे खुशी होगी कि आपका टाइम बच गया, कहीं ना कहीं मेरा भी टाइम बच जाएगा, मैं आगे के आपका कोर्स कंप्लीट कराऊंगा, आगे के टॉपिक्स करा दूंगा। तो आपको करना क्या है, यूट्यूब पे जाना है, tenses बाय Dear Sir लिख के सर्च कर देना। और ये मैं आपको होमवर्क दे रहा हूं, इस वीडियो की जो जितनी भी चीज सीखी है उसे प्रैक्टिस करने के बाद नेक्स्ट वीडियो आप वो देखना। मैं यूट्यूब पे भी दिखा देता हूं आपको कि क्या कौन सी वीडियो है वो। सो दोस्तों आपको यूट्यूब पे जाना है, लिखना है tenses बाय Dear Sir और आपको ये वीडियो यहां पे मिल जाएगी। फिफ्टी नहीं सेवेंटी मिलियन व्यूज अब हो चुके हैं, इसको अपडेट करवा देंगे हम लोग, ठीक है। तो ये वीडियो आप देखना, ये आपका होमवर्क है। इस कोर्स की जो नेक्स्ट वीडियो वो ये है, ये ये है इस कोर्स की आज की वीडियो के बाद जो नेक्स्ट वीडियो वो ये है, जिसको मेरे को दोबारा अपलोड करने की जरूरत नहीं, ऑलरेडी है, क्योंकि tenses आपको बेस है, आधी चीजें मैं बता चुका हूं, अप्लाई करने का काम रह गया है। इसमें देखो ना लाखों बच्चे, आप ना कुछ मत करना, कमेंट्स में जाके देखना कि लाखों बच्चों ने इसको सीखा है, यहां से सीखा है, और कमेंट में आपको आइडिया हो जाएगा कि कितने बच्चों को एक फायदा हुआ है, स्टूडेंट्स को फायदा हुआ, हर एज ग्रुप के। आपको ये सीखना मैंडेटरी है, इस वीडियो के बिना आगे मत बढ़ना, ठीक है दोस्तों। तो ये आपको देखनी है टेंस की वीडियो। आ जाते हैं वापस हम, तो ये टेंस आपके यहाँ पे क्लियर हो जाने।
अरे आवाज आती रहेगी, मैं उन्हें पॉज कर देता हूं भाई साहब को। भाई साहब थोड़ा सा सॉरी, अभी हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो दोस्तों अब आपका अगला काम क्या करना है, आपका बेस यहां पे हो गया कंप्लीट। मैं आपको ले गया हूं tenses तक। अब हमारा प्राइमरी लेवल, लेवल जो था इस कोर्स का, जो हमने जो अब तक वीडियोस देखी थी, जो हमने अभी तक पढ़ाई की थी, वो थी प्राइमरी, प्राइमरी लेवल था, प्राइमरी स्टेज थी, जहां पे मैंने आपको जो सब्जेक्ट क्या होता है, verb क्या होती है, ऑब्जेक्ट क्या होता है, verb क्या होती है, tenses क्यों बने, कैसे बने, ये सारी चीजें मैंने आपको क्लियर की हैं, वो सारी चीजें क्लियर की हैं। ये बेसिक था, बेस था, इसे मजबूत कर लेना। मैं दावा करता हूं, मैं आपसे आपको चैलेंज करता हूं इस चीज के लिए कि जिसने ये वीडियो पांच वीडियो देख ली, इंक्लूडिंग टेंस, छह वीडियो टोटल हो जाती हैं, उसका English का बेस एकदम क्लियर हो जाएगा। आपसे कोई पूछे कि English कहां से शुरू करें, कैसे जीरो से सीखें, उसको हमारी प्लेलिस्ट पे जाना, Dear Sir की प्लेलिस्ट पे मैंने बना रखी है, आपको दिखाने के लिए दिखा देता हूं एक बार को। कुछ भी नहीं करना, इस कोर्स को उस बच्चे को दिखा देना बस। कोई सा भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, कैट की प्रिपरेशन कर रहे हो, आईएल्स की प्रिपरेशन कर रहे हो, किसी की भी कर रहे हो, प्लेलिस्ट पे जाना और ये पहली प्लेलिस्ट आपको दिख जाएगी, English Grammar कोर्स, इसका खोल लेना और यहां पे आपको ये पांच वीडियो नजर आ जाएंगी। अभी तक कितनी आ चुकी है, चार आ चुकी है, तो पांचवी अभी मैं रिकॉर्ड कर रहा हूं आपके लिए। ये जिसने देख ली ना, उसका English का लेवल बहुत अलग लेवल पे जाने वाला है। सो आपकी सारी समस्याएं यहाँ पे हल हो जाएंगी। तो दोस्तों हाँ, मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। होमवर्क आपको मिल जाएगा, verb की पीडीएफ आपको मिल जाएगी टेलीग्राम ग्रुप पे, वहां जाके देख लेना। कोई डाउट आता है इंस्टाग्राम पे देख लेना। वीडियो को सब तक पहुंचाना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज कीजिएगा। मैं, मेरी पूरी टीम आपके लिए मेहनत कर रही है, हमारी मेहनत का फल हमें आपकी कामयाबी के रूप में चाहिए। इसी उम्मीद के साथ छोड़े जाता हूं। थैंक यू सो मच, आपने बड़े प्यार से देखा। एक अच्छे टीचर को एक अच्छे स्टूडेंट की जरूरत होती है और बेशक आप वही हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इस कोर्स की अगली वीडियो के साथ। तब तक के लिए बने रहें Dear Sir के साथ। Thank you.